हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कार, भारत के महान ग्रंथों और कावियों का संपोन संकलन, सब्सक्राइब करें, तिलक कि के अश्माञत अच्य हमारे संस्क्राइब कर चूँे हमारे संस्क्राइब करें line हरे किष्णा, हरे हरे सच्छी दानंदर उपाय, विश्व मत क्या धिये तवे सच्छी दानंदर उपाय, शी क्रिष्णा, विश्व मत क्या धिये सच्छी क्रिष्ण को बिंदरे मुरारे, एनात नाराय वासु दे लादे लादे किस्नु भीर, लादे किस्नु भीर, लादे किस्नु यरुन् स pipe, daot लुष। ऐजिए श्री कृष्ण श्री कृष्ण कता में शुभद्रा विवा का प्रसंग हम यहीं समापत करते हैं ्भद्रा परूप के इस प्रसंग में परगवान शिरी कृष्ण ने दो जगा अपने ब्रहद विराठ रूप के दर्शन कराए हैं कि इसके बारे में हमारे बहुत सारे दर्शिकों और मित्रों की और से सेंक्णों पत्र प्राप्त हुए हैं जिनमें धेर सारे प्रश्न है वास्तम में आमधारना यही है कि श्री कृष्ण ने अर्जुन को अपने विराठ रूप के दर्शन केवल एक ही बार उस वक्त कराये जब वो अर्जुन को गीता का उपदेश दे रहे थे प्रंतु वास्तविक्ता यह नहीं है क्योंके केवल गीता के समय ही नहीं बलके श्री कृष्ण कथा में और कई ऐसे स्थान आते हैं जिनमें श्री कृष्ण के अपने ब्रहत स्वरूप के प्रदर्शन करने का वर्णन जैसे शिशुपाल वद्द के समय उन्होंने किया जैसे काल यवन वद्द के समय महराज मुचुकूंद को उन्होंने अपना ब्रेहद रूप दिखाया महराज मुचुकूंद जैसे महाभारत युद से पहले एक बार जब श्रीकृष्ण शान्ती दूद बनकर कौरव सवा में गए तो दुर्योधन वहीं उनको घेर कर मारना चाहता था तब फौरण उन्होंने कौर्वों की भरी सवा में अपने ब्रेहद रूप का ऐसा प्रदर्शन किया जिसे देख कर दुर्योधन आजी बैभीत होके बाग गया एक और बात का श्वासन भी हम अपने मित्रों को दिलाना चाहते हैं कि ऐसी किसी भी महत्वपूर्ण घटना को हम तभी दिखाते हैं जब हमारे पास उसका प्रमान माजूद हो सो इस घटना का प्रमान हमें दो गरंतों में मिलता है श्रीमद भागवत महापुरान और हरीवन्षपुरान भागवत के दशम सकंद के उन नानवे अध्याय के शलोक नंबर साथ तक ब्राहमन के मृत बालकों को वापस लाने की कथा विस्तार से लिखी है उसी अध्याय के शलोक नंबर अठानवे में लिखा है कि वहाँ जाकर श्री कृष्ण ने अपने ही अनंत सुरूप भगवान को स्वयम भी प्रणाम किया प्रणा प्रभू कहों आसुदे श्री कृष्ण कैसे आना हुआ उसी प्रकार हरिवन्ष पुरान के विष्णु परव के 113 में अध्याय के 23 शलोक में वो प्रसंग लिखा है जब अंधेरी गुफा में फस जाने पर श्री कृष्ण ने सुदर्शन से रास्ता दिखाने को कहा जाओ सुदर्शन अपने जोतिर में तेच से इस घंगोर अंधिकार को भेद कर हमारा मार्ग प्रकाशत करो चलो पार्थ कि एक सो चौद में इस बात का भी वर्णन है कि अरजुन ने दुबारा श्री कृष्ण से अपना दिविए रूप दिखाने की याचना की और भगवान ने उसे स्विकार करके दूसरी बार उसे अपने परम रूप का दर्शन कराया वास्तव में इस सारी लीला का प्रियोजन एक ही था कि भगवान अपने परम सखा आरजुन के अंदर उगते हुए अंकार के पौदे को जड़ से ही काड़ देना चाहते थे इसलिए उन्होंने जब दूसरी बार विराठ रूप धारन किया तो उन्होंने कहा मैं केवल आहंकार का भोजन करता हूँ असल में ये प्रभू की परम दयालुता ही है कि जो भक्तोंने अतिप्री होते हैं उन्हें वो अतिशीग्र हंकार जैसे दोश से मुक्ति दिला देते हैं बले उसके लिए उन्हें कोई दुखदाई नाटकी करना पड़े क्योंकि वो जानते हैं कि हंकार भक्ती का परम शत् भक्तों विनम्र होता है समर्पित होता है मूलता प्रभू के सामने वो अपने को केवल एक भिकारी ही समझता है जिसे केवल अपनी प्रभू की शक्ती पर ही बरोसा है लेकन अगर कभी उसे अपनी भक्ती का अत्वा शक्ती का थोड़ा सा मान भी हो जाए तो उसी समय वो अ तो माया उस पर जबट कर उसे अपने जाल के अंदर कीच कर ले जाती है जहां वो लोब, मोह और काम की रंगीन तितलियों के पीछे पागल होकर भागना शुरू कर देता है इसलिए प्रभू को उसे बचाने की बहुत जल्दी होती है वास्तव में आहंकार ही मनुष्य का सबसे बड़ा शुत्रू है काम, क्रोध, लोब, मोह इन विकारों पर काबू पाना आसान तो नहीं प्रन्तु असंभ भी नहीं भगवान ने गीता में कहा है कि मनुष्य, वैराग्य और अभ्यास के द्वारा इन पर काबू पा सकता है और मैं तो ये कहता हूँ कि यदि भगवान की आप पे कृपा हो तो आपकी अपनी संतान, आपके बच्चे, आपके निकट सम्मंधी आपके मित्र ही आपका दिल कुछ इस तरह तोड़ देते हैं कि मोह स्वयम ही टुकडे टुकडे हो जाता है और वैराग्य आ जाता है मोह गया तो लोब भी साथ चला जाता है ये सारी चीज़ें जैसे मैंने कहा कि असंभव नहीं प्रंतु असंभव है केबल अहंकार पर काबू पाना केबल अहंकार ही एक ऐसा दोश है जो बड़े से बड़े महात्मा, बड़े से बड़े योगी बड़े से बड़े देवता के मन में किसी कोने में इस प्रकार चुपकर बैठा होता है कि मुनुश्य को स्वयम भी दिखाई नहीं देता यहां तक कि बड़े विनम्र भक्त के दिल में भी उसकी अपनी विनम्रता का अंकार भी छुपा होता है कि मैं बहुत विनम्र हूँ, मेरे अंदर अंकार ही नहीं है हालां कि यही उसका अंकार होता है इसलिए जब प्रवु अपने किसी भक्त को अंकार के जाल में फंस्ता देखते हैं तो तुरंट उसके मन से इस अंकार को धो देते हैं उसी प्रकार जैसे माता अपने बेसहारा बालक के शरीर से उसका मल मुत्र अपने हाथ से धो कर उसे साफ कर देती है अपने प्रिये जनों का हित करने के लिए भगवान को अक्सर बहुत सारी लौकिक लीलाएं भी करनी पड़ती है विशेशता अपने भक्तों को अहंकार से मुक्ति दिलाने के लिए फिर हंकार के वश में चाहे उनका अपना सखा अर्जुन हो और चाहे उनकी पत्नी सत्यभामा हो उन्होंने सरवदा कुशलता पूर्वक अपने भक्तों के हंकार का नाश किया है भगवान श्री कृष्ण की तीन प्रमुख पट्रानियां थी रुकमिनी जामवन्ती और सत्यभामा सत्यभामा का सभाब कुछ हंकारी और इर्शालू था वह अपने रूप धन और वैभव के घमंड में दूसरी रानियों को नीची द्रिश्टी से देखती थी पहन सत्यभामा तुम्हारे रूप की चर्चा तो मदोसुदन सदयव करते रहते है हाँ जामवन्ती ठीक ही कह रही हो तुम सत्यभामा तो यदुकुल की सर्वांग सुंदुरी हैं मदोसुदन क्यों ना इनकी रूप की प्रशंसा करेंगे हाँ रुक्मिनी बेहन, मदुसुदन तो इनकी प्रशंसा करते अगहते ही नहीं है, जब भी मुझसे एक आंत में मिलते हैं, उनके हूंटों पर सत्य भामा का ही नाम होता है करते हैं, पर सत्य नहीं है मुझे नहीं, पहले सत्य भामा को लगाओ ना अलग तक मुझे नहीं लगवाना अलग तक क्यों सत्य भामा? बस कह दियाना मुझे नहीं लगवाना बहन सत्य भामा को यह क्या हुआ? अचानक उनके तेवर क्यों बदल गए दिधी? तुम नहीं जान दी, जामबंती सत्य भामा को यह बुरा लगा कि तुम्हारी दासी ने सबसे पहले उसे अलग तक क्यों नहीं लगाया? उसमें इस बिचारी का क्या दूश? यह मेरी अंतरंग दासी है इसलिए इसने सबसे पहले अपने स्वामिनी को सेवा की योग्य समझा परन्तु आपने तो इसका बुरा नहीं माना जाने दिजामबंती मेरी बात और है सत्य भामा की और उसे अपने रुप का अहंकार है वो अपने आपको सर्वशेष्ट मानती है जानी सत्य भामा का हंकार छोटी-छोटी बातों को लेकर प्रकट हो जाता था इसका एक विशेष खारन भी था कि सत्य भामा एक वैभवशाली यदूबंशी सरदार सत्याजीत की पुत्री सत्याजीत ने एक महान तपस्या करके स्यमंतक नाम की मनी पराथ की थी उस मनी को वो प्रती दिन सूर्य के सामने रख कर जब मंत्रों चार करता था तो उस मनी से सोना परस्ता था यद्मंडलं देव गनैह सुपूजितं विप्रे हस्तुतं भावन मुक्तिको विदं तंदेव देवं प्रणमा मिशूर्यं पुनातुमा तचस प्रणमा तचस वितुर्व offend तचसक devam वितुर्व झयं तचस वितुर्वड sweatshmit वितुर्वован कहते हैं कि उस मनी से प्रती दिन बीस मन सोना प्राप्त होता था और सत्राजी इतना धन और वैभव प्राप्त करके उसका खुले पंदों भोग किया करता था सत्राजीत के इस वैभव की चर्चा द्वारका के यादवों की सभाओं में अकसर होती थी और एक दिन यादव सभा में जब इसकी चर्चा चली तो सतरा जी तो इस समय सबसे धन्वान हो रहा है होगा क्यों नहीं उसे समयन तक मनी जो प्राप्थ हो चुकी है सुना है कि वो मनी उसे प्रते दिन बीसमन सोना देती है हां सुना तो मैंने भी ऐसा ही है प्रते मनी उसे मिली कहां से भूमी से और कहां से तो भूमी से मिली हुई संपत्ति पर किसी एक व्यक्ति का अधिकार होता है आपका क्या मत है इसमें साथ्तिकी जी मेरे मत से तो यह बात कोई ठीक नहीं है एक आदमी ही उस मनी के विभाव का भोग करें इसलिए सत्राजीत को यह मनी राजकोष में दे देनी चाहिए राजकोष में क्यों दे देनी चाहिए है यह मटनी तो शत्राजीत को इसकी अपनी भूमी से मिली है जिसपर उसका पूरा अधिकार है आपका क्या कहना है गुरूजी केवल इतना ही कि द्वारिका राज के स्वामी द्वारिका धीश है उन्होंने ही इस राज का अन्प्राप्त करती है उस पर तो प्रजा का ही अधिकार होता है उसे राजकोष में क्यों नहीं जमा कराया जाता है प्रजा का पालन और राज्य की सुरक्षा एक राजा का परम करतव्य होता है इसलिए तो प्रजा जो अन्व पंद करती है उसका कुछ अंश ही राजकोष मे करके रूप में जमा कराया जाता है अन्न प्रजा के श्रम के उत्पत्ती है परन्तु भूगर्व से जो संपत्ती प्राप्त होती है वो श्रम के उत्पत्ती नहीं है इसलिए वो संपत्ती राजकोश में जमा कराना ही उचित होता है सिमन तक मणी के लिए राज्ज में रक्तबात हो सकता है और सत्राजीत किसी आपत्ती में फच सकता है राजा को मणी देने से वो भी स्परक्षित रहेगा और द्वारिका राज्ज के वैवो में भी व्रद्धी होगी अंततह सत्राजीत तो इसी राजवंज का एक हिस्सा है परन्तु ये बात सत्राजीत को समझाएगा कौन मुझे कुछ समझाने के आवशक्ता नहीं है मैं सब समझता हूँ ये समन तक मणी सिर्फ मेरी संपत्ती है मेरी कि इस सत्राजीत और सेंट जीत दोनों भाई कायर नहीं है जो अपनी संपत्ती की रक्षा ना कर सके अब फिर ये मनी तो मेरे भाई को अपनी भूमी से प्राप्त हुई है तो फिर हमें से किसलिए दौर का दीश को दे दे इसलिए कि इसमे पूरी द्वार्रिका का हित है इस मड़ी से जो सोना निकलेगा वो नगर जनों के हिद में प्रयोग किया जाएगा इस से सारे संसार में द्वारी का राजी की पृतिष्ठा बढ़ेगी, घटेगी नहीं सत्रा जी तुम्हारे सौमित मणी होने से केवल तुम्हारी ही पृतिष्ठा बढ़ रही है दौर का राज्य की नहीं आप कुछ भी करने अकुरूर जी मैं आप लोगों की चाल को अच्छी तरह से जानता हूं मेरे भाई को बहला पुसला कर किसी न किसी तरह से द्वार का धीश इस मणी को हत्या लेना चाहते हैं और उन्होंने अपना दूत बना कर आप लोगों को भेजा हैं जा उनसे कह दो कि समन तक मणी प्राप्त करने के सपने को भूल जाएं सत्त राजित का इतना साहस कि वो द्वार का धीश को चिनोती दे सात्यकी जरह फिर से कहो तो उसने क्या कहा था यही दाव भाया कि द्वार का धीश ने हमें दूत बना कर स्यामन तक मणी को हध्या लेने के लिए भेजा है मेरे ही राज्जि में रहेगा और मेरी निंदा करेगा मैं पूस्ता को उसकी इतनी हिम्मत कैसे हुई कि वो एक राजा के अधिकारों को चिनोती दे सके क्या एक समयन तक मणी ने उसे इतना दूसरासी बना दिया है तुम लोगों की बातों से तो लगता है कि उसे राजा के अधिकारों से परिचित कराने का समय आ गया है चलो किसे क्या पर्चे देने जारो दाओ भीया कुछ नहीं कर नहीं सत्राजीत को बहुत एहंकार हो गया है उसे राजा के अधिकार समझाने जा रहा था मैं किसलिए इसलिए कनहिया कि एक सेमन तक मणी के कारण वो स्वेम को द्वारिकाधीश से बढ़कर समझने लगा है कि वासुदेव हम लोग भी सत्राजीत को यही समझाने गए थे कि वो मणी द्वारिकाधीश के योग के है इसलिए वो मणी राजा को बेट कर दे परन्त उसने हमारी बात कर निरादर कर दिया हां और वो उसे अपने मीजी संपत्ति मान बैठा है और इसलिए कनहिया मैं उस दुर्योग निया संगत है क्या यह एक राजा के अधिकार का दुरुपयोग नहीं होग दाव भैया क्यों क्योंकि राजा का सबसे पहला करतव है कि वो अपनी प्रजा के रक्षा करें उसका पुत्रवत पालन करें अपनी प्रजा की संपत्ति और उसके वैभाव को सुरक्षित रखें एक राजा को अपनी प्रजा की संपत्ति को बलपुर्वक चिनने का कोई अधिकार नहीं यदि राजवन्शी अत्याचारी हो जाएगा तो एक राजा और दस्यू में क्या अंतर रह जाएगा अधर्म के अनुसार राजा पालक होता है घातक नहीं फिर हम अधर्म के मार्ग पर कैसे चल सकते हैं दव भीया तो क्या स्यमंतक मणी उसकी निजी संपत्ति हो गई है निश्चे ही वो सत्राजीत की संपत्ति है उसे उसी के अधिकार में रहने देना चाहिए वो हमारी संपत्ति कदाप ही नहीं अक्रूर जी अधर दूसरे दिन सत्राजीत का भाई प्रसेन जब शिकार खेलने जा रहा था तो वो सुरक्षा की द्रिष्टी से स्यमंतक मणी को अपने साथ ही ले गया तुम कोई चिंता मत करना सत्राजीत ये मणी मेरे पास सुरक्षित रहेगी कि अगर इसे में तुम्हारे पास छोड़ जाओंगा तो कोई इसे तुम्हें पहला फुसला कर द्वार का धीश को देने के लिए बाद्दे करेगा कि मैं शिकार से लॉट कर इसे तुम्हें वापस कर दूँगा ठीक है भी मैं तुम्हारी प्रतीक्षा करूंगा कर दोचे करने कर दो कर दो कर दो कर दो कि रहां.. मेरी राय में तो आप व्यर्थ का विवाद बढ़ा रहे हैं और यदुकुल के राजवंश को रुष्ट करने जा रहे हैं क्यों क्या ये मरी मेरी संपत्ती नहीं है मैं जानती हूं कि ये आपकी संपत्ती है तो क्या तुम ये चाहती हो कि मैं दूसरों के लिए अपनी संपत्ती और सो कदान कर दूँ दूसरों के लिए नहीं अपनी पुत्री के लिए तो कर सकते हैं अपनी पुत्री के लिए क्यों नहीं और उसके लिए आपको एक वर तो खोज नहीं है निश्चे ही तो फिर हमारे जमाता के रूप में श्री कृष्णे से बढ़कर और कौन उप्युक्तवर हो सकता है अरे तुम तो बड़े बुद्ध्युमती हो गई हो मेरा तो सुपन भी ये विचार नहीं था इस समस्या का कितना सहज और शिक्र हल्ट खोज लिया तुम्में निश्चे ही मेरी बेटिस तो भागिशाली है एक सहमन तक मनी का दहीज देकर एक पिता को दुआर का धीश चेसा दामाद मिल जाए तो इसके लिए इससे बढ़कर सुक और क्या हो सकता है प्रसंजीत को आने दो मैं उसे अब इस प्रस्ताव के लिए सहमत कर लूँगा अरे लो प्रसंजीत आ गया प्रसंजीत कहां है प्रसंजीत क्या हुआ यह सथित्र राखक करने क्या था परंत यह आर्शु केला द्वार पर आए बहल रहा है कहीं कोई तो नहीं होई सेमन तक मड़ी भी तो उसके पास थी क्या तो चलो हम सब उसकी खोज में चलते हैं है इतो प्रसेंजित का दनुश है हाँ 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 प्रसेंद जीत पर किसे ने घात तो नहीं किया यहां कहीं सेवन तक मड़ी भी तो दिखाई नहीं दे रही है कौन घाइत करेगा प्रसेंद जीत पर मेरा तो अनुमान है कि किसी वन पशू ने हमला किया होगा किसी हिन्सक जानवर का ही काम लग रा है यह नहीं किसी हिन्सक मनुष्य का कारे लगता है यह हो सकता है किसी डाकु ने मनी के लालश में आकर उस पर वार किया हो सत्रजीत परन्तु मनी तो सदयव मेरे पास रहती थी सभी को मालू है कि स्यम तक मनी का स्वामी मैं हूँ ये डाकूं को कैसे पता चला कि आज मनी प्रसेन के पास है परंतु कल तो मनी उसके पास थी हाँ उसने वो मनी आगराफ पुर्वक मुझसे मांग ली थी आखेट पर आते समय तो फिर ये भी तो हो सकता है कि कोई आदमी नगर से उसके पीछे-पीछे आया हो और मौका पाते ही वार कर दिया हो परंतु ऐस से मनी का लालच लगाओ जिसने आपसे वो मनी प्राप्त करने की चेश्टा की हो तो क्या यह कुछ शडियंत्र है धन का लालच कुछ भी करा सकता है बड़े से बड़े आदमी का धर्म भी माया के इस चक्रविव में फसका डोल जाता है अभी कुछ दिन पहले कुछ लोग इस मनी को द्वारे का धीश को देने का प्रस्ताव लेकर तुम्हारे पास आये थे ना सत्य है और तुमने उस मनी को द्वारे का धीश को देने से मना कर दिया था यह भी सत्य है फिर यह क्यों नहीं सोचते कि प्रतिदिन बीस मन सोना देने वाली उस मनी के लिए कोई क्या नहीं कर सकता तो क्या तुम्हारा तात्र पर ये है कि द्वार का अधीश ने प्रसेंद जीत पर धाहत कराया है हो सकता है अगर यह सकते हैं तो अश्रीकिस्ट ने ठीक नहीं किया एक मणी के लिए मेरे भाई के प्रांड ले लिए अरे कहां तो मैंने संकल्प किया था कि मैं अपनी पुत्री सत्यभावा के साथ साथ ये सें तक मरी भी तो अरिक अधीश को सौप दूंगा तो मैं उन्हें पना दामात बनाना चाहता था मैं उनके पाउंप कोजना चाहता था टुरिकाधीश तुमने बहुत शिक्रता कर दिवाथ शिक्रता कर दिव से ऐये मेरा भाई प्रजेद मेरा भाई प्रसेन किसके द्वार पर जाकर करेंगी बहना अरे वो मनी तो द्वार का धीश के पास पहुंच गई इसमें कोई शंका नहीं अरे उस मनी को प्राप्त करने के लिए ही तो सात्यकी और अक्रूर सत्राजीत के घर पर गये थे और तुम लोगों ने प्रजा किस बात को चुपचाब परंतु सुनने के तरिक चराही क्या है दाऊ भाया आए चारा आवाश्य है इस ज्जूते आरोप के लिए हम प्रजा को दंड दे सकते हैं कि उससे सट्तिराजीत कि उप्रषेण जीत मर गया कि इस बात का दुख हमें अवश्य है डर्क इसे सट्त्राजीत कोई छूट नहीं दी जया सकती कि वह्लारी का देश अरगल आरौप ता फिरे टोर्का दृश कर दोश लगाने का अर्थ है कि दर्म पर आरो हमें इस घटना पर अवश्य नए सिरे से विचार करना होगा विचार कैसा अगर सत्राजीत हमारे पास आकर प्रार्थना करता तो हम अपने गुप्तचरों के माध्यम से इस बात का पता अवश्य लगाती है पर दूसमें तो सीधे सीधे द्वार का धीश को ही इस शड़ेंद्र में घसीटा ह अब उसे इस बात का दंड अवश्य मिलना चाहिए परन्तु दाओ भाईया दंड देने से पहले हमें अवश्य द्वार का धीश से सलाह ले लेनी चाहिए उससे क्या सलाह लेनी होगी हमें उससे क्या सलाह लेनी होगी वो तो फिर से कोई नीती या धर्म की बात लेकर हमें उग्देश देगा और क्या में दौभाया इस आरोप का संबन्ध सीधे द्वार का धीश से हैं इसलिए सबसे पहले हमें उनका मत ले लेना चाहिए अकुरूर जी ठीक क्या रहे है कि अगर कि कि अगरे है है कि लो देखो है कि नहीं तुम्हारे द्ध्यान लगाए बैठी और वहां परजा तुम्हारे बारे में ना जाने क्या क्या कहे जा रही है क्या कहें जारीदा उभिया यही कि सत्राजीत के भाई प्रसेंट जित का वद्ध करवा कर तुमने सायमंतक मनी का हरण किया है और हम लोगों ने निश्य किया है कि सत्राजीत को उसके मिठ्या रोब के लिए दंडित किया जाए ऐसे लोगों को द्वारका में रहने का कोई अधिकार नहीं है जो द्वारका अधीश पर उंगली उठाते हों सात्यकी इस परिस्तिती में क्या सत्राजीत को दंड देना उचित होगा दंड तो उससे दिया जाता है जो अपरादी हो उसली क्या अपराद किया है उसका अपराद ये है कनहिया कि उसने तुमपर मिध्यारोप लगाया है क्या ये अपराद कम है परणतु उसके आरोप के पीछे उसकी नयाय मांगने की पुकार को क्यों नहीं सुनते हैं दाव भीया आखिर उसका भाय मरा है उसकी अमूले मड़ी की चोरी हुई है परन्तु कनिया क्या उसका उत्तरदाई तो हम पर है कनिया लोग वहां तुम पर किचड उचाल रहे हैं और तुम यहां मुश्कुरा रहे हो यदि हम सत्राजीत को दंड देंगे तो क्या लोग चर्चा करना बंद कर देंगे नहीं दाओ भीया उसे दंडित करने से तो लोग पुष्ट कर देंगे कि क्रिष्ण ने ही स्वयमन तक मड़ी के कारण प्रसेन जीत के हाथ्या कराई है दंड देने से तो उसका आरोप और प्रबल हो जाएगा देखो देखो साते की मैंने कहा था ना क्रिष्ण से परामर्ष करने की कोई आवशक्ता नहीं है यह हमें नीती की और धर्म की बड़ी-बड़ी बाते सुनाकर अपने उद्देश से भटका देगा यही हो रहा ना परंतु दाओ भीया आप यह क्यों भूलते हैं कि हम राज रहा है कि महत्र दंड देना ही हमारे करता वह नहीं है तो फिर या करोगे गणिया क्या करोगे तुम हरों को सरजुगाश कर लोम यहीं यह नहीं दाव भीया, हम स्वयम सत्य की खोच करेंगे, स्वयमें तक मणी की खोच करेंगे, आखिर मणी कहीं न कहीं तो होगी आपका विचार ठीक है द्वारीकाधीश, अब आप स्वयम ही अपने उपर लगे कलंग को हटा सकते हैं यहीं पर्परसेनजीत का धनुष मिला था और यहां उसका तरकश मिला था और वहां उसकी पगड़ी मिली थी देखिया ग्रूर जी शेर के पंजो के निशान हो आप हो झाल झाल कि देखिया कुरूर जी कि निश्चे ही प्रसेन जीत को किसी सिंग में खा लिया होगा स्वयमन तक मनी भी इसी गुफा भी ही होगी क्योंकि सिंग के निशान भी तो हमें इसी गुफा तक ही मिले हैं कि आप लोग यहीं ठैरिये मैं गुफा में जाता हूं सत्ट को उजागर करने के लिए यह आवश्यक है तौरिक अधीश जी कि मेरी आप से विनिती है कि आपस भयालक और अंधेरी गुफा में मत जाईए मत जाईए आप कि सिंग के पैरों के निशान भी तो हमें मिले हैं मैं भैवीत हो रहा हूं हमें जल से जल किसे सुरक्षित स्थान पर चले जाना चाहिए आप लोग सुरक्षा की चिंता ना करें भय को मन से निकाल दें मैं गुफा में जाता हूं कि सुरक्षित प्रक्षित सुरक्षित सुरक्षित झाल झाल कर दो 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 ना है प्रफटाशी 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 यहां किस लिए आये हो। मैं हूँ, देव की पुत्र कृष्न, और मैं इस मडी के खोज में आया हूँ। कौन क्रिष्न, तुम्हारी भलाई इसी में है, कि तुम अभी और इसी ख्छानव यहां से लोड जाओ, लोड जाओ यहां से, यह मणी तुम्हारी नहीं है। परंतु ये जिसकी है उसी को लोटानी है इसलिए तो आया हूँ परंतु इसे तो मैंने सिंग को मार कर प्राप्त किया है तुम्हारा इस पर क्या अधिकार अब ये मेरी पुत्री का आभूशन है मैं इसे नहीं दे सकता मणी तो देनी होगी चाहे सहमती से या असहमती से तो क्या तुम जामबंत को युद्ध का अमंतर दे रहे हा वो भी जामबंत को आप जैसा समझे मुझे तो ये मनी प्रााप्त करनी है यह मेरा उद्देश है और मैं अपने लक्ष से कभी विचलित नहीं हुआ कभी नहीं अच्छा तो तुम मनी के लालच में अपने प्राणों को भी दाव पर लगा रहे हो क्या नाम बताया था तुमने क्रिश्न हाँ क्रिश्न देर की पुत्र क्रिश्न तो फेल तुम अपने माता पिता का स्मरान भी कर लो हो सकता है कि दुबारा तुम्हीं ये अवसर न मिले तो बोलो मल युद्ध के ले तयार हो तयारी तो उसे करनी होती है जो सचेत नहों तुम वार करो जामवंद पहला वार करने का अधिकार तुम्हारा है क्योंकि तुम स्वयम मेरे प्रसाद में चल कर आये हो नहीं जामवंद नहीं पहले वार करने का अधिकार तुम्हारा है क्योंकि तुमने ही पहले मुझे युद्ध करने का आमंत्रण दिया है अच्छा, तो नीती कुशल भी हो तुम, मेरी पुत्री ही हमारी जयार पराजय की निरणायक होगी, समझें? मुझे भगवान राम और लक्षमन के अतिरेक्त, कोई दूसरा युद्ध में नहीं हरा सका है पहले ये एक बार सोच लो, मैं तुम्हें एक अवसर और देता हूँ सब सोच लिया है जामद तो फिर ठीक है सबस्टाए जयार प्राम एक अवसर बपाला तुम्हें नहीं ही जाओवान नहीं ही जयार इसक्षर्णारा टीम्हें है झाल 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 क्रिवा कि अगे गलागी लुट सबसा कि अगे लिदा के लुट ओए के लुट सेमेंगी है? कि कि पिलाप घाटाई बटां एकाचा ठाटाई एकाचा एकाचा अग। कर दाएं कर दोपारा ट। सिर्फार थोल! जहां कर दोल! कर दोल、 नहां कर दोल कर दोल! एफे पर पर चाहिए! कि शच बताओ कि कौन हो तुम कहें तो दिया देव की पुत्र कृष्ण परन्त मुझसे तो कुछ और ही कहा था किस थे क्या कहा था दाश्रति भगवान राम ने मुझसे त्रेता युग में कहा था कि मेरी प्रतीक्षा करना इजय कूँ ऑफ्र कृष्ण प्रख्रणे थे कि झाल हरे किष्णा हरे हरे किष्णानंदर उपाय, विष्णो पत्या धिये तवे, तापत्यय विनुशाय, श्री कृष्णाय वयम्नुमाहा थिष्णा झुविन्दर उपाय, विष्णानंदर उपाय, विष्णाः दिस्ट लार best लार लः नार स्यमन तक मणी की तलाश में शेर के पंजों के निशान देखते देखते श्री कृष्ण एक अंधेरी कुफा में पहुच गए करो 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 कि अंधेरी क Warmth पिताशिay पिताशिय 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 वास्तों में ये लड़की रिक्षराज जामवंद के पूतरी जामवती थी यह जामवंग्त वही जामवंग्त थे जिन्होंने तेता युग में भगवान श्री राम की सहायता की थी ए रगु कुलनंदन आपके ऐसे उदारवश्णों से हमारा मान बढ़ गया है आपके आजाने से हमें यह पूर्ण विश्वास हो गया है कि आप दोनों वीर एक दूसरे के पूरक सिद्ध होंगे हम महराज सुख ग्रीक की और से आपको पूर्ण विश्वास दिलाते हैं कि महराज अपने विश्वास नियवान रोकी सहायता से आपकी भारिया पूज्य सीता देवी की खोज अवश्य निकालेंगे जिससे आप उन्हें उस राक्षास के हाथों से मुक्त करा सकें प्रभू नम्का नरेश रावन स्वयम युद्ध के लिए आ रहा स्वयम आ रहा है इतनी जल्दी हाँ प्रभू उसे मकराक्ष और प्रहस्त की मृत्यों सहल नहीं हुई इसका अर्थ ये भी है वो अपना संतुलन खो बैठा है युद्ध में वीरों का इस प्रकार विचलित होना उचित नहीं होता चत्रू इतनी जल्दी विचलित हो गया है कि उसे अपने परम युद्धाओं के रहते हुए भी स्वयम युद्ध में आना पड़ रहा है यह आपकी विजय का संकेत है अंत्रताह जब भगवान राम अपने परम धाम को जाने लगे तो विभीशन सुग्रीव हनुमान और जामवंत आदि उनके भक्त और अयोध्या की सारी प्रजा सर्यू किनारे एकत्र हो गए है बलमेश्वर अब आप अपने चत्रभुज विश्णों रूप में प्रवेश करें समस्त देवता आपके उस साश्वत रूप का दर्शन करने को सुखें जनके चत्रभुप में ईमने किसले प्रवेश्द जनके आपके प्रहर आपके उस्पाव्या नंया Hermann जह एकशे विदर है हनुबान तुमने दीर्ग काल तक जिवित रहने की प्रतिक्या की थी सहे हरीश्वर जब तक संसार मेरी कथाओं का प्रचार रहे तब तक तुम भी मेरी आज्या से धर्थी पर रहोगे तुम कल यूग के आन्त में होने वाली प्रलए तक रहकर मेरी कथा का प्रचार करोगी जो आज्याः कर ना के पुत्र रीक्ष राज जामवन्त द्वापर के आंग तक दर्थी पर रहेंगे पूरे एक युग के बाद द्वापर युग में जब जामवन्त ने श्री कृष्ण को उस गुफा में देखा तो वो अपने प्रभु को इस रूप में पहचान न सका और सिमन तक वनी के लिए दोनों में युद्ध शुरू हो गया और सिमन तक रुद्ध शया टावतिए वच्वान वाद भाला में युझ अंग प्रवान प्रभु सच बताओ कि कौन हो तुम कहें तो दिया देव की पुत्र कृष्ण पारंत मुझसे तो कुछ और ही कहा था किसने क्या कहा था दाशरती भगवान राम ने मुझसे त्रेता यूग में कहा था कि मेरी प्रतीक्षा करना मैं तुम्हें फिर दर्शन दूंगा और मैं मैं आज तक उन्हीं की प्रतीक्षा कर रहा हूं परंतु वो तो बोले थे कि क्या बोले थे जामवंद यही कि मैं वासुदेव बनकर तुमसे मिलने आऊंगा और मैं यह भी जानता हूं कि मुझे मेरे प्रभु के अतिरिक्त दूसरा कोई नहीं परास्त कर सकता था परंतु तुमने तो मुझे परास्त भी कर दिया है तुम तो क्रिश्ण हूं यह कैसे संभाव है कैसे संभाव है यह रामसत्य कैसे कह सकते हैं वासुदेव कौन है मैं वासुदेव हूं हाँ वासुदेव क्रिश्ण मैं ही हूं प्रभू कितने प्रतीक्सा कराई आपने मैं तो आपके लिए ही इस एकांत में साधना कर रहा था ऐसा कोई दिन नहीं गया कि आपकी याद न की हो प्रभू अब तो बस मेरी एक ही चाशेश है बोलो यही नात के एक बार मेरी आखों को अपनी उसी मोहनी सूरत के दर्शन करा दें जिस रूप की सुधा से प्यास बुझाने के लिए ये आखे त्रेता युग से अब तक खुली हुई है प्रतीक्षा कर रही है प्रतीक्षा कर रही है उठो जावन्त तुम्हारे साधना पूरी हुई वर मागो रभू जिन आखों में आपके रूप का अम्रत बसा हो उन आखों को अब किसी वर की आवश्शक्ता नहीं रही मुझे वर नहीं चाहिए मुझे तो एक ऐसा वर चाहिए जो मेरी पुत्री जामवन्ती का वरन कर सके इसलिए आप से उप्यूक्त और कौन वर मिलेगा मैं अपनी पुत्री जामवन्ती के लिए आपको मांगता हूं प्रभू क्या दया करेंगे क्या दया करेंगे प्रभू तथास तू लेक्ष राज तथास तू रभी इसे भी स्रीकार कीजिये करेंगे believer जामवती और स्मयंतक मनी को लेकर श्री कृष्ण द्वारिका नगर में आये तो द्वारिका में हर्ष की लहर दोड़ गई। जगहा जगहा उनका स्वागत हुआ। स्मयंतक मनी के प्राप्त हो जाने के समाचार से सत्राजित बहुत लच्जित हुआ। द्वार का धीश पर लगाए गए जूठे आरोप के कारण प्रजा ने भी उसकी खुल भर्त्स न की। श्री कृष्ण बलराम के साथ उसकी स्मयंतक मनी वापस करने सत्राजीत के घर गए। मैं बहुत लच्जित हूँ द्वार का धीश। बहुत लच्जित हूँ। लच्जित? क्यों? इसलिए कि मैंने आप जैसे धर्म के आउतार पर मिध्या रूप लगाया। तुम चिंता न करा सत्रजीत। तुम यदि ऐसा न करते तो मुझे जामवन्ती कैसे प्राप्त होती। अब तुम इस स्वयमन तक मनी को लो। परन्तो अब इसे सम्हाल कर रखना। समझे न। अब इस मनी का स्वामी मैं नहीं रह गया। यहम जैसे लोगों के धारण करनी योगी नहीं है। इसके शोभा अब्देसे महान चूरवीर के साथ है। आजसे इसके स्वामी आप है। मैं इस प्रार्थना को आप स्विकार कर लेंगी तो मैं अपने आप को कृतार्थ समझूंगा। मेरे हर्दय का बोश उतर जाएगा। जिस वस्तु के कारण मुझे चोरी का मिथ्या अरोप लगा था। यदि मैं उसे अपने पास रख लूँ तो द्वारी कवासी नजने कौन सा अनुमान लगा लेंगे। इसलिए सहश मैं इसे आपको वापस अपने आया हूँ। और मैं सहश अपने पूरे परिवार की सहमती के साथ इसे द्वार का धीश को भेंट करती हूँ। मेरी बात तो नहीं छुगराएंगे आप। और इस मणी के साथ हम सबने ये संकल्प किया है द्वार का धीश। किये आप मेरी रिदय की मणी, मेरी पुत्री, सत्य भामा को भी स्विकार करें। हाँ कनिया, सत्य भामा सरवथा तुम्हारे योग्य है और फिर ये अपने ही कुल्की है। सत्य भामा, आशे तुम मेरी अनुज वधु हो गई हो। सदा सुखी रहो। सत्य भामा, श्री कृष्ण की रानी बनकर राज महल में आई। परन्तु अपने रूप और अहंकार के कारण वो स्वयम को सरवश्रेष्ट मानती रही। सखी, मैं कैसी लग रही हूँ। सुंदर, अती सुंदर महारानी। आपके इस मनमोहक रूप की बराबरी करने वाला इस दुवर्का में और कौन है महारानी। इसलिए तो दुवर्का धिश सब रानियों से बढ़कर हमारी महारानी को चाहते हैं। क्यूं नहीं चाहेंगे। मैं सुंदर हूँ, उनके कुलकी हूँ। और दुवर्का में सुर्ण के अंबार मेरी स्यमन तक मनी के कारण ही लग रहे है। यह सब तो सत्य है महारानी, परन्तू। परन्तू क्या, कहो। जाने दीजे महारानी। नहीं, कहो नू. तुम्हारे मन में जो हो, निसंखोच कहो। सची बात तो यह है महारानी, कि मैं देख रहे हूँ। कि द्वार्कादिश महारानी रुकमनी को... यही कि वो देवी रुक्मनी को आप से अधिक महत्व दे रहे हैं. मुझसे अधिक? परन्तो कैसे? इसी बात से कि वो नित्य देवी रुक्मनी को अकनी प्रथम पूजा का अधिकार देते हैं. क्या? प्रथम पूजा? हाँ, महारानी. मैंने सुना है कि द्वारकादीश ने इस धर्ती पर उनके सर्व प्रथम पूजा का अधिकार केवल महारानी रुक्मनी को ही दे रखा है. इसलिए वो सुर्योदे से पहले पहले उनकी कक्ष में जाती हैं और चुप-चाप उनकी पूजा करके चली आती हैं. देवताओं का नियम था कि वे सुर्योदे से पहले अमृत वेला में ही द्वारिका के आकाश में प्रकट होकर श्री कृष्ण की पूजा तथा आर्ती करके अपने अपने लोकों को चले जातें. तत्पस्चाथ देवी रुख्मणी आती हैं. रुख्मणी स्वयम महालक्ष्मी का आवतार थीं. इस बात को रुख्मणी और श्री कृष्ण दोनों ही जानते थे. सो देवताओं के पस्चात रुकमनी चुपचाप उनके महल में आती और धर्ती पर भगवान शिरी कृष्ण की सर्व प्रथम पूजा वही करती अरे सत्य भामा इतनी प्राता कहां जा रहे हो जहां आप जा रहे हैं दीदी अर्थात यह कि मैंने सुना है सभेरे सभेरे चुपचाप आप द्वार्कादिश के कख्ष में अकेले उनकी पूजा करने जाती हैं आज मैंने भी सोचा कि उनकी सर्प्रथम पूजा का पुन्य मैं भी हरजित कर लूँ अरे वाँ यह तो बहुत अच्छा विचार है आओ मेरे साथ आपको बुरा तो नहीं लगा दिधी मैं आपके अधिकार में हिस्सा बात रही हूं अरे नहीं-नहीं वो तो दुलो की नाथ हैं उनकी पुजा का अधिकार तो ब्रमांद के हर एक प्राणी को है बक्ती पर किसी एक का अधिकार नहीं होता अब चलो नहीं तो देर हो जाएगी, आओ. देवी सत्भामा, आज आप नेन से शेगरी मुठ्थ हो गई? नहीं, वासुदेव, मैं तो यहीं सोचकर सुई थी, कि प्राताकाल, मैं ही सरप्रथम आपके दर्शनों का लाब लो. यह तो शुब विचार है, नहीं दीदी, आज से प्रथम पूजा तो मैं ही करूंगी. अवश्य, आज से यह अधिकार तुम्हारा हुआ. पूइड़ कि दूए अपके दूएम आपके प्राता तुम्हारा हुआ. कर दो कर दो जो और दो, अजयों प्रह्ट सकना सकतः, बादे दो खूल कर दो एंध। कर दो कर दो कर दो क्या सोच रहे है अरुपणी मैं क्या सोच सकती हूं प्रभू मेरा तो सब कुछ आप ही का है मन्साव आचा कर्मणा से मैंने आपको अपने हर्दे में बसाया है मुझे अपना अधिकार किसी से मांगना नहीं पड़ेगा और मेरा अधिकार कुछ हीन भी नहीं सकता है प्रभू तो फिर अपनी छोटी बहन सकते भामा को भी अपनी जैसा क्यों नहीं बनाती उसके अहंकार का नाश क्यों नहीं करती अपने प्रिये जैनों को अहंकार से नुक्त करके उन्हें ज्ञान की मार्ग तक पहुँचाने का उत्तरदायतु आपका ही है प्रभू अपनी सखा अरजुन को तो आप नहीं संभाला है महामन नारत को भी आप नहीं शिक्षा दी थी तो अप सत्यभामा का बेडा भी आप ही पार लगा दीजी प्रभू जैसे तुम्हारी इच्छ देवी जैसे तुम्हारी इच्छ नारायन नारायन प्रभू पढ़ गई एक और जिम्वेदारी नारायन नारायन अपर बह्तो प्रभू नारायन नारायन Zion इच्छ से एमिष्ण है प्रश्राइब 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 उन्हीं दिनों दैत्यराज नर्कासुर ने तीनों लोकों में उधम मचा रखा था लक्षा करो लक्षा करो झाल झाल आपको प्रुदान करता हूँ इसका पातो पाता ही जालाई राक्षा करो रक्षा करो इंद्र कहा है तू स्वैम को देवताओं का रक्षक कहने वाला इंद्र कहा चुपा बैठा है तू कहीं तू अपनी माता के आचल में तो नहीं चुपा बैठा है देख मैंने तेरी अम्रावती का क्या हाल कर दिया है अगर तुझ मैं सास है तो आ नेरा साम ना कर नरका सूर से हमारी रक्षा करो देवराज रक्षा करो रक्षा करो रक्षा करो रक्षा करो रक्षा करो हाहा आ अच्छा हुआ है है एंडर तुछ म करें आ गया हा अऑच्छा है हाच्छा हाँ क्यौँ आयोग है झाल हाँ इंडू! हाहा! मेरसाद युदकर! झाल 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 के भागएा को थो मैं तुझे छोड़ों मां इंद्र लगता है तुम इंद्र के माता अदेती हो हाँ परंतु तुम कौन हो जो इस प्रकार दृष्टता से बिना अगे लिए देव माता के कख्ष में आगे हो मैं नरकासर हूँ नरकासर मैं यहाँ तुम्हारे पुत्र अंद्र के हातों से स्वर्ग लोग का समराज चीनने के लिए आया हूँ तुम्हारा पुत्र अंद्र तो भगोडा निकला मुझसे युद्वे परास्त होकर नज्जाने कहां छुप गया है वो मैं यहां उसे ही ढूरता फिर रहा हूँ मुझे किसी की आज्या की आवशक्ता नहीं बलकि तुम्हें अब यहां रहने के लिए मेरी आज्या की आवशक्ता है मेरी आज्या की मैं इस राज का स्वावी हूँ यहां कि हर वस्तु मेरी है मेरी इच्छा के विरुद कोई इस्त्रियाबुशल भी धारण नहीं कर सकती तुम ही नहीं चैसा उसकी दृष्टी देवताओं की माता के कानों पे पड़ी इतने सुंदर कुंदल तुमने मेरी आज्या के बिना इतने सुंदर कुंदल अपने कानों में कैसे पहन लिये है अपने कानों में धारण करूंगा यदि इंदर यहां लौट कर आए तो उससे कहना कि नरकासुर देवलोक पर अपनी विजय की निशानी के रूप में देवताओं की मा के ये कुंदल उतार कर ले गया यदि इंदर इवम अन्य देवताओं की भुजा में शक्ती है तो मुझे युद में परास कर अपनी मा के ये कुंदल वापस ले जाए त्राहिमाम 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 आतंकित क्यों हो आपके वर्दान से शक्तिशाली होकर नरकासुर ने देव लोक में हाहकार मचा रखा है हम सब उसके पाप से पिडित होकर आपकी शरन में आये हैं प्रभू फुत्रों ये सत्य है कि नरकासुर ने अपनी तपस्या के बल से मुझसे शक्ति प्राप्थ किये इसलिए तो वो उन्मत होकर ऐसे कारे कर रहा है जो देव लोक में कभी नहीं हुए उसने धिश्चता पुरवक हमारी देव माता अदिती के कानों से कुंडल चीन कर कहा है कि देव में अगर शक्ति हो तो अपनी माता के कुंडल छुड़ा ले जाए अब आप ही बताएं प्रभू अब आप ही हमें मार्क बताएं प्रभू कि हम क्या करें हम क्या करें प्रभू इसके लिए तो मैं असमर्थ हूँ नरकासुर देवताओं से अवध्य है और उसने ये वर्दान मुझसे ही प्राप्त किया है देवताओं की शक्ति उसके आगे निश्क्रिय है परन्तु देवताओं की रक्षा नहुई तो आपकी बनाई हुई स्रिष्टी का विधान का ही नाश हो जाएगा देवताही अगर नहीं रहे तो फिर धर्म का पालन कौन करेगा पापी यदी सफल और बल्वान हो गया तो कोई पुंडि के रास्ते पर क्यों चलेगा हर जगा अधर्म का सामराज्य पहल जाएगा कोई किसी का सम्मान क्यों करेगा प्रभू भला क्यों करेगा यह सत्य है कि तुम लोग उसका सामना नहीं कर सकते परंतु एक शक्ति इस समय प्रिथ्वी लोक में है जो उसे परास्त कर सकती है कौन है वो प्रभू वो शक्ति कौन है नरकासुर ने मुझसे केवल देवताओं से न परास्त होने का वर्मांगा था अपने अहंकार के उसने मानों को तुछ समझा मानों द्वारा ना मरने का वर्म नहीं मांगा था कि सो इस समय भगवान विश्णू धार्ती पर मानों लीला कर रहे हैं कि तुम उनकी शरण में जाओ देवींद्र कि श्रेक्रिष्ण की शक्ति नरकासुर को परास्त करने की शमता रखती है जै जैसी आपकी आद्या प्रभूव जैसी आपकी आज़्या प्रभूव्व प्रफ्ट्रोबग्ग प्रप्टूबग्डग्ड़ूब ऑार्च्टूबग्टूबग्ग। कि द्वारिका में देवराज इंद्र का स्वागत है कि आई ये पधारिये आसन ग्रहन कीजिए अब बताएं देवराज किस कारण यहां आने का कश्ट उठाया मेरी योग्य कोई सेवा सेवा नहीं एक प्रार्थना है नहीं संकोच कहें द्वारिकाधीश इस समय देव लोग पर आतंक के बादल चाय हुए हैं क्यों अधर्मी नर्कासुर के कारण नर्कासुर देवताओं के लिए काल रात्री सिद्ध हो रहा है स्वर्ग लोग में त्राही त्राही मच गई है आपकी द्वारिका में आया हूँ उसने हमारी देव माता का भी अपमान कर दिया है उनके कुड़लों का हरन कर लिया है हम सब उसके आगे असमर्थ हो गय है परन तो क्यों देवता तो सर्फशक्ती मान कही जाते हैं हैंडी इसका कारण सुयम हमारे पितामा अभर्माजी हैं अख भृक ακसूड ने अपनी तबस्या से प्रसंद्ण कर यह वर्दान ले लिया है कि वो देवताओं से सर्वता अवध्य रहेगा तो फिर इसका मार्ग इसका मार्ग भी हमें ब्रम्हा जी ने बताया है कि हम सब आपकी शरण में जाएं आप ही हमारी रक्षा कर सकते हैं प्रभू आप ही हमारी रक्षा कर सकते हैं अर्थात अर्थात ये कि आपके हाथों से ही देताओं के धर्म की रक्षा संभव है यदि आप सहायक न हुए तो स्वर्ग लोग की सत्ता ही समाप्थ हो जाएगी इसी के साथ पृत्वी लोग पर भी अधर्म का आतंग फैल जाएगा मैंने आपके हाथ में है जनार्दन जब स्वयम ब्रह्मा जी नहीं कह दिया है तो मुझे नरकासुर से आप लोगों को मुक्ति दिलाने ही पड़ेगी मैं आपके साथ अवश्य चलूँगा देवराज तो फिर विलम न करें मधु सुदन नरकासुर के नगर प्राग्जोतिश्पूर के लिए प्रस्थान करें तो ठीक है आप इंद्र लोग जाएं धर्म की रक्षा और धर्म की स्थापना तो मेरा पहला करतव्य है अब जाकर देवतां से कहिए कि वो निश्चिंत रहें तो आप जा रहे हैं धर्म काधिश ? हां, धर्म की रक्षय तो करने ही पड़ेगी मैं भी आपकी साथ. तुम सथीय भावा मुझे नरकासुर से युद्ध करना पड़ेगा तुम युद्ध में क्या करूगी ? मैं आपकी सहाइता कर उँगी मेरी सहाइता? मैं भी तो यादो कन्या हूं नारी को अशक्ति मस्समझे द्वार कधिश जैसे तुम्हारी इच्छा साथ्यभामा वो देखो मेरका सुर्क निकरी पक्षिराज नरकसुर के इस प्राध जूतिश्पुर नगर को हमारे आग्मन की सूच न दो तो निक अपने पंखों की शक्ति का इन्हें आभास कराओ झाले आग्मन की सूच को झाल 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 आप अपने मन से ही पूछ लेजे आईए आईए देव माता आपके प्रदिक्षा कर रही है आईए प्रनाम देव माता आयुशमानَ भव पुत्र-कृष्न माता के कक्षमी तुम्हारा स्वागत है मैं प्रदिकषाह कर रही थी यह तो मेरा सवभाग है देव माता द्वारीकाधीश तुमने नरुका सुरकावद करके देवताओं के सम्मान की रक्षा किये यह तो मेरा धर्म था नरकासुर के साथ युद्ध में तो सत्यभामा भी मेरी सायक रहे है तो मैं अपनी बहुत सत्यभामा की भी आभारी हूं इसमें आभार की क्या बात है यह तो मेरा धर्म था देव माता पत्नी तो सदेव पती की सायक होती है यही तो तुम्हारी पती पर साथ देना है उसका धर्म है तुम्हारे इस कारे से संसार की हर इसत्री शिक्षा ग्रहंट करेगी कि आपके आशीरवाद से मैं धन्य हुई कि यह लीजी देवमाता हमारी ओर से यह भेच सुईकार कीजिए कि आपके यह कुंडल जो नरका सुर्चीन कर ले गया था दोरकाधीश उस पापी से वापस ले आए हैं कि अ कि अ कि अ कमरे झाए कि आपके कि आपके कि आपके सत्यभामा, ये कुंडल केवल नारी के आबूशन नहीं है, इनमें एक नारी के सम्मान की धरोहर भी चिभी हुई है, जिसके लिए वो जीवन भर गर्व की अनुबूती करती है, इनमें एक माता के मान की मर्यादा भी चुपी हुई है, जिसके लिए एक मां अपने संतान से रक्षा की काम ना रखती है, एक नारी होने के कारण, तुमनें एक नारी की व्याथा को समझा है, तुमने मुझे मेरा गौराव, मेरा सम्मान फिर से लोटा दिया है इसके लिए, इसके लिए मैं तुम्हें कि इन शब्दों में आशिरवात दूँ मैं समझ नहीं पा रही हूँ आपकी वेदना को द्वारकादीश ने भली भात ही समझा था इसलिए नरकासुर से युद्ध करने के लिए तैयार हो गए थे इनकी उस पर विजे, इनकी ही शवरिकी गाथा थी मैं तो केबल, निमित मात्र थी मैं तुम्हारी इस पती भक्ती से अत्यंध प्रसंद हूँ इसलिए मैं तुम्हें हिर्दय से आशिरवात देती हूँ कि तुम देव लोग की देवांगनाओं की तरह अक्षय योवन की स्वामनी बनोगी जब तक तुम मृत्यू लोग में रहोगी बुड़ापा तुम्हें स्पर्श भी नहीं करेगा आपके इस आशिरवात से मेरा रूम रूम उलकित हो गया है देवमाता सच मुच धन्य है महरानी देवमाता ने आज तक किसी मृत्य लोग वासी को ऐसा आशिरवात नहीं दिया जैसा आपको दिया है सच मुच युद्ध का असली पल तो तुम्हें ही मिला है सत्भामा इतने मीठे पल को पाने के बाद मेरा तो आप दोनों से आक्रा है कि आप दोनों कुछ दिन तेव लोग में ही रहकर युद्ध की थकान से शांती पाएं और हमें भी अतिती सत्कार का आवसर दें द्वारिकाधीश नहीं दिवराज शमा करें हमें शीगरी द्वारिका के लिए प्रस्थान करना होगा अन्यता देव लोग के आतित से भला कोई इंकार कर सकता है बस आप सब हमें आग्या दीजिए तुम्हारा कल्यान हो द्वारिकाधीश जैसे आपकी इच्छा प्रभू आईए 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 देओ आपकी इच्छा आपकी आपकी इच्छा इज़ रहाँ आपका स्वागत है प्रभू आपका स्वागत है खाल आपका स्वागत है टोह जाएंग है टेश्गार घ्रभू कर रखणी टोह रखवी हैं प्रूग ऑेश्ग बना घ्रेया खागत रपका स्वागत है ये बनाल है दॉरी कदीश, आप देवलोग को चिन्ता मुक्त करके आ गए. मैं तो आभीकी पृतिक्षा कर रही थी. देव माता कुशल से तो है ना? हाँ रुकमिनी, देव माता अदिती के सम्मान की रक्षा हो गई. नरका सुर द्वारा चीने गए कुंडलों को पाकर, देव माता आनंद विभोर हो गई. तुम जानती हो, इस युद्ध में सत्भामा ने मेरी बड़ी साहता की है. जानती हूँ, मेरी बहन में आपकी साहता करके अपने कर्तवे कहीं पालन किया है प्रभू. सत्भामा को इस बात का अत्यन्त मधूर फल भी मिला है. अच्छा, वो क्या? सत्भामा को देव माता अदिती ने चिर्यावना बने रहने का आशिरवाद दिया है. अरे वाह, यह तो बड़ी अच्छी बात है. अब निश्चे ही सत्भामा इस प्रुथ्वी पर अपने समान किसी को भी नहीं समझेगी. आपकी लीला बड़ी अत्पुत है प्रभू. मैं तुम्हारे लिए उस दिवी पारिजात का एक पुष्पलाया हूँ. जिसके कारण चिर यौवन की प्राप्तिय होती है. लो, मेरी ओर से ये भेट सुईकार करो. द्वारे कदीश, मैं तो पहले से ही आपके नित्त रमणा हूँ. मुझे चिर्यावना होने की क्या वशकता है? फिर भी आपने देव लोक से आते समय मेरा जो इतना ध्यान रखा, उसके लिए मैं आपको नत्मस्तक होकर आपकी दी हुई भेट सिकार करती हूँ. और इस बात का गर्व करती हूँ कि सत्यभामा के साथ रहते हुए भी आपने मुझे स्मरेन रखा. परन्तु एक बात बताईए द्वारी कधिश कि मेरे पास ये पारिजात का पुष्प देखकर मेरी छोटी बहन सत्यभामा पर क्या प्रतिक्रिया होगी? ये कभी सोचा है आपने? प्रतिक्रिया क्या होगी? उससे तो चिर्योवना होने का आशिरवात पहले ही मिल चुका है. चलते समय देवराज ने मुझे केवल एक फोल भेट में दिया था. सो एक पती का करतव समझ कर मैंने उसे तुम्हें दे दिया. इसमें किसी को कुंटित होने की कौन सी बात हो सकती है? अहां, भोले मत पर नहीं द्वारिकाधीश. आपने मुझे ये पारिजात का पुष्प देकर मुझे भी सत्यभामा की सामने स्परधा में खड़ा कर दिया है. वैसे भी सत्यभामा का अहंकार कुछ कम था क्या? हम तो उस दिन उसके अहंकार को नष्ट करने की बात कर रहे थे. परंतु आपने ये सब लीला राजा कर उसके अहंकार को और भी पढ़ावा दे दिया है प्रभू. परंतु मेरे बारे में तो तुम सब कुछ चानती हो हां और मैं ये भी जानती हूं कि आप किसी के अहंकार का हरन करने से पहले उसके अहंकार की चित्वृति को उसकी परिसिमा तक ले जाते हैं. और फिर उसके अहंकार का हरन करते हैं. क्यूं? ठीक है ना? सत्यभामा तो पृत्वी तक्तु से जन्मी है. चरियोवना होने के वर्दान से उसके पाओं तो धर्ती पर ही नहीं पड़ रहे होंगे. वो तो खुशी से पागल हो रही होगी. हां. देव माता अपने कुंडल पाकर मुझ पर इतनी दयालू हो गई, इतनी दयालू हो गई. कितनी दयालू हो गई महरानी? आपकी हसी देखकर तो ऐसा लगता है. मानो स्वर्ग लोग की सारी संपदा आपको ही दान में दे दी हो. बात ही ऐसी है सकी. उन्होंने मुझे आशीर आशीर वाद के सामने स्वर्ग लोग की संपदा भी तुच्छ है. ऐसा भी क्या आशीर वाद दिया उन्होंने आपको महरानी? जो इस प्रित्वी लोग की किसी भी नारी को प्राप्त नहीं हुआ. इस समय संसार की सारी नारियां मेरे सामने छोटी पड़ गई है. हमें भी तो बताइए, हमें भी तो अपने इस खुशी में समलित कीजिये ना? समय मेरी आयू के आगे ठहर गया है. मैं चिरियोवना हो गई हूँ. चिरियोवना? अब मैं कभी बुड़ी नहीं हो सकती. सधा जवान रहूंगी. संसार की किसी भी इस्थरी को अपने रूप और सौंदर को इस्थिर रखने का सौभा के प्राप्त नहीं हुआ. मेरे अत्रिक्त. नारायन, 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 नारायन. पधार ये मुनिराज, सत्यभामा का प्रणाम सुईकार करें देवी सत्यभामा अज इतनी प्रसंद देख रही है हाँ, देवलोग की यात्रा से लोटी जो है बात ये है मुनिराज, देवलोग से मैं ऐसी अमूलने निधी लेकर आई हूँ जिसकी पात्र केवल मैं ही हूँ ये तो बहुत अच्छी बात है देवी, किस अलंकरन से विभूशित हुई है आप देवलोग में अलंकरन से नहीं देवर्शी, आशिरवाद से कहिए देव माता अदिती ने मुझे जीवन परियंत चिर योवना होने का आशिरवाद दिया है अच्छा अच्छा तो ये बात है परंतु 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 क्या यही कि प्रभु जब देवलोग से लौट रहे थे तो देवराज ने उन्हें एक पारिजात का पुष्प भी तो भेट किया था पारिजात का पुष्प हाँ प्रभु की लीला भी बड़ी विचित्र है कभी असमानता नहीं रखते उन्होंने आपको चिर योवना होने का आशिरवाद दिला दिया और देवी रुक्मनी को पारिजात पुष्प भेट कर दिया नारायन, नारायन क्या दौर का धिश ने पारिजात का पुष्प तीदी को भेट किया हाँ पारिजात का महत्व जानती है देवी ये पुष्प जिसके पास रहता है उसे संसार के हर वैभाव सुख, संतान, मान, यश और प्रतिष्छा की प्राप्ती होती है चिरियोवना का अशिर्वात्तों से सहज ही मिल जाता है देवी द्वारिका धीश ने स्वयम देवी रुक्मनी को वो पुष्प धारण करने को कहा है इस तरह प्रभू ने अपनी दोनों पटरानियों को चिरियोवना बना दिया है आपको चिर्योना होने की बधाई हो दिवी वाँ प्रभू आप नारायन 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 कर प्रभू थाना तुम्हें अपनी चिल्योना होने का वहाँ एहंखार था तुम्हें कि द्वार का अधीश कि तुम्हें सबसे अधिक चाहते हैं अब तो सत्यकुशवीकार करो द्वार का धीश चलिया है चलिया अगर वो मुझे सबसे अधिक प्रेम ना करते तो मुझे अपने साथ युद्धु पर ना ले जाते तुम्हें क्यों नहीं दिया बारिजात का कुश्पुन होने अब तो अपनी आखों से पत्ती खोलो सत्यभामा वो सबसे अधिक रुक्मनी को ही चाहते हैं तुम्हें नहीं यह सब जुट है मैं तुम्हारी बातों बही नहीं आ सकती हैं वो मुझे सबसे ज्यादा चाहते इसका क्या प्रमाण है काइसे सिद्ध करोगी तूं करूंगी अवर्षी सिद्ध करूंगी पर deficit कैसे उन्होंने रुकमनी को तो एक ही फूल दिया है और मैं, मैं उनसे पारिजात का वरिक्ष ही प्रत्वी पर लेकर रहूंगी कि अबाद利 कौकर ही प्राज मैं अ ही जन्होंगी SENI म अबाद आख:// कि आख़ेत का वरिक्ष न gü्दुराश्यस का वरिक्षैरまだ बाते कीछ्गी पही तो एक ही उनसे का वरिक्यान ders members सुआखेंे exists जनक सब्सेंगी झाल हो यह मैं क्या सुन रहा हो सत्व हमाँ तुम्हें पारीजात का वरक्ष lights हो हांắm हॉ पारीजात का वरक्ष चाहिए है परण तो कि पारीजात का वरक्ष तो देव लोग के नंदर्मन में है हाँ, उसे पारिजात के बिक्ष को आपको देवलोग से पृत्री लोग पर लाना पड़ेगा, मेरे लिए सत्भामा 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 मैं तुम्हे प्रसन्न देखना चाहता हूँ और तुम्हे प्रसन्न करने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ परंतो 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 कुछ भी नहीं मैं आपसे कुछ और करने के लिए नहीं कहती मैं किवल इतना कहती हूँ कि मेरे लिए आप पारिजात का ब्रक्ष लेकर आएं बस आपकी इस मदुर मुस्कान का कोई प्रभाव नहीं पढ़ने वाला है मैं आपकी मीठी मीठी बातों में आने वाली नहीं मैं जान गई हूँ कि आपने मेरे साथ अन्याय किया है अन्याय मैंने तुम्हारे साथ अन्याय किया है सत्यभामा हादवार कदीश हाँ आपने मेरे साथ अन्याय ही नहीं छलकपट भी किया है छलकपट और वह भी तुमसे हैं देखिए वासुदेव मुझे और अधिक नचड़ाइए कहीं क्रोध में आकर मैं ऐसा वैसा ना कर दूँ मैं जानता हूं तुम क्रोधित हूं तुम्हारे क्रोध कोई तु शांत करने के लिए मैं तुम्हारे पास आया हूं और तुम्हें समझाने भी मुझे समझाने कोशिश मत कीजिए मैं सब समझ गई हूं आपको भी और आपके जूटे प्रेम को भी इसका तौर्थ यह हुआ कि तुम्हें मुझ पर विश्वास नहीं है विश्वास है तभी तो आपने मेरे विश्वास पर आगार किया है विश्वास गार किया है अच्छा तो तुम यह बताओ कि तुम्हें यह सब ग्यान किसने दिया है महरानी मैंने तो सदेव धर्म का ही पालत किया है और तुम मेरी धर्म पत्नी हो फिर तुम्हारे साथ अधन का विवार में कैसे कर सकता हूँ आप वाग चातुरे से मुझे नहीं बहला सकते बातों-बातों में दूसरे को प्रभावित कर लेने की कला में आप बड़ी चातुर है और आपकी इन सब बातों में आकर मैं अपने प्रण से नहीं मुकर सकती इतना जान लीजे द्वारकाधीश अच्छा तो अब बताओ कि मुझे करना क्या है यही कि पारिजात का ब्रक्ष लाकर मुझे और केबल मुझे ही भेट करना होगा कृष्णा, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, हरे हरे … वुण थो प्रस्त। कृष्णा, हरे कृष्णा सच्छिदानंद रूपाय, विश्व पत्या धिये तवे, तापत्य अरिनाशाय, जी कृष्णाय, वयम्नु महादा सिख्रिष्ण कौविं दे मुडरे, ए नत नारायस वुष्व फॉड़े, रावे कृष्णा रावे कृष्णाराभे यारे क्रिष्णा रूपाय कृष्णा ओडरी आद ही पत्याूमfend खात्या धिये तौनाण हए, यारस जी कानाध। हाँ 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 है दोर कदीश मैं तो पहले से आपके नित्त रमणा हूं मुझे चिर्यावना होने की क्या वशक्ता है फिर भी आपने डेव लोग से आते समय मेरा जो इतना ध्यान रखा उसके लिए मैं आपको नत्मस्तक होकर आपकी दी हुई भेंट स्विकार करती हूँ परन्तु एक बात बताये द्वारी कदीश कि मेरे पास ये पारिजात का पुष्प देख कर मेरी छोटी बेहन सत्य भामा पर क्या प्रतिक्रिया होगी ये कभी सोचा है आपने उन्होंने रुकमनी को तो एक ही फूल दिया है और मैं मैं उनसे पारिजात का व्रिक्ष ही प् गलूँगी ये मैं क्या सुन रहा हूं सत्तभाम तुम्हें पारिजात का व्रिक्ष जाहिए हां पारिजात का व्रिक्ष चाहिए करंतो पारिजात के व्रिक्ष तो देवलोग के नंदरवन में हे remove सत्यभामा, मैं तुम्हें प्रसन्न देखना चाहता हूँ, और तुम्हें प्रसन्न करने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, परन्तु परन्तु कुछ भी नहीं, मैं आप से कुछ और करने के लिए नहीं कहती, मैं किवल इतना कहती हूँ, कि मेरे लिए आप वारिजात का ब्रक्ष लेकर आए, बस, आपकी इस मदुर मुस्कान का कोई प्रभाव नहीं पढ़ने वाला है, मैं आपकी मीठी मीठी बातों में आने वाली नहीं, मैं जान गई ह कि आपने मेरे साथ अन्याय किया है, अन्याय, मैंने तुम्हारे साथ अन्याय किया है, सत्यभामा, हादवार कदीश, हाँ, आपने मेरे साथ अन्याय ही नहीं, छलकपट भी किया है, छलकपट और वो भी तुम से, देखिए वासुदेव, मुझे और अधिक नचड़ाई है कहीं क्रोध में आकर मैं ऐसा वैसा ना कह दूँ मैं जानता हूं तुम क्रोध ही तुम्हारे क्रोध को ही तो शांत करने के लिए मैं तुम्हारे पास आया हूं और तुम्हें समझाने भी मुझे समझाने कोशिश मत कीजिए मैं सब समझ गई हूं आपको भी और आपके जूट विश्च्वास कात किया है? अच्छा तो तुम ये बताओ, कि तुम्हें ये सब ग्यान किसने दिया है महरानी? मैंने तो सदेव धर्म का ही पालज किया है और तुम मेरी धर्म पत्नी हो, फिर तुम्हारे साथ अधर्म का विवार मैं कैसे कर सकता हूं? आप वाक चतुरे से मुझे नहीं बहला सकते बातों बातों में दूसरे को प्रभावित कर लेने की कला में आप बड़ी चतुर है और आपकी इन सब बातों में आकर मैं अपने प्रण से नहीं मुकर सकती इतना जान लीजे द्वारकाधीश अच्छा तो अब बताओ कि मुझे करना क्या है यही कि पारिजात का ब्रक्ष लाकर मुझे और केवल मुझे ही भेट करना होगा देव लोग में तो आपने मुझे वो पुष्प नहीं भेट किया था और चोरी चोरी वही पुष्प लाकर यहां रुक्मणी दीदी को भेट कर दिया इसका अर्थ तो यही हुआ ना कि आप दीदी रुक्मणी को ही सबसे अधिक चाहते हैं यह तुम्हारा ब्रहम सत्त भामा यह ब्रहम नहीं है द्वारकाधीश अब मेरी आखे खुल गई है मैं ही पागल थी जो सदा यह सोचा करती थी कि मैं ही वासुदेव के सबसे निकट हूँ मैं ही सोचा करती थी कि जितना मैं वासुदेव को चाहती हूँ दूसरा कोई और चाही नहीं सकता परन्तु सत्भामा परन्तु कुछ नहीं वासुदिव नारी जिसको सबसे अधिक प्रेम करती है उसके प्रेम का बट्वारा नहीं सह सकती यदि उसे लगे कि उसका प्रेमी नारी के प्रेम का पूर्ण प्रतिदान नहीं देता तो उसके प्रेम का अपमान ही होगा ना द्वारकादीश उसका मान खंडित हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं सत्भामा क्यों नहीं है द्वारकादीश मैं गर्व से सब के सामने कहती थी कि मैं ही बासुदेब की प्रिये पत्नी हूं इसलिए वो मुझे अपने साथ युद्व पर लेकर गए थे और आज आज ये महल की दीवारे यह खिट किया ये सब आराम और सुक के साधन मेरा मुझ चड़ाते हैं मुझ पर हसते हैं और कहते हैं कि मैं बासुदेब की प्रिया नहीं हूं। मैं वासुदेव की प्रिया नहीं हूं। परंतु सत्वामा, तुम तु मुझे प्री हो। नहीं, यह सत्य है, यह सत्य नहीं है वासुदेव। मैंने कभी आसत्य नहीं बोला सत्य भामा, वास्तविक्ता क्या है, इसके बारे में तो तुमने कभी विचार ही नहीं किया। वास्तविक्ता यही है कि दीदी के कल्यान के लिए आपने पारिजात का पुष्म उन ही दिया, मुझे नहीं। नहीं वास्तविक्ता तो यह है कि तुमने देवलोक में पारिजात का दर्शन किया था। उसके पुष्म भी देखे थे और उसके सुगन से भी परचित थी। परन्तु रुक्मनी ने तो पारिजात के गुड़ों का अनुभव ही नहीं किया था। वो तो देवलोक के वातावरन तक से आपर चित थी। इसलिए जब देवराज इंद्र ने मुझे वो फोल दिया तो मैंने सोचा कि उससे भी तुम्हारे जैसे सौभागे की अनुभूती मिले। जो तुमने देवलोक में मेरे साथ प्राक्त किये। इसमें तुम्हारे अकल्यान के बाद कहा है। इसमें यदि तुम्हें अपना अपमान लगता है तो मैं तुम्हारे लिए देवलोक से सारे पारिजात के पुष्प लाकर तुम्हें दे सकता हूं। आप मुझे पारिजात के पुष्प नहीं चाहिए। मुझे पारिजात का बरिक्ष ही चाहिए। वासुदेव, यदि आप मुझसे प्रेम करते हैं, तो मुझे पारिजात का व्रिक्ष लाकर दीजिए, मैंने उसकी इचाया में पुन्यक व्रत करने का संकल्प किया है, अन्यता, मुझे आग्या दीजिए, मैं तबस्या करने जाना चाहती हूँ यदि तुमने पुन्यक व्रत करने का संकल्प कर लिया है, तो निसंदे, मैं देवलोक से पारिजात का व्रिक्ष लाकर तुम्हारे उद्यान में रोपित कर दूँगा, अब तो प्रसन हो जो सत्भामा सच मुझ, सच मुझ आप मेरे लिए ये पारिजात का व्रिक्ष लाएंगे, मैं संदे है नारायन, नारायन, प्रभु आपकी लिला बड़ी निराली है, देवी सत्यभामा को चिरियोवना का वर्दान दिला कर आपने उनके अहंकार को परिसीमा तक पहुचा दिया, और अब आप उनही के लिए पारिजात लाने की योजना बना रहे हैं वैसे ठीक ही है, देवराज इंद्र के अहंकार को भी तो समात करना है, उन्होंने भी तो भगवान शंकर को पारिजात देने से मना कर दिया था उन्हें इस ध्रिष्टता का दंट तो मिलना ही चाहिए प्रभू, वा प्रभू वा, कैसी लीला रचाई है, एक तीर और लक्ष भेदो नारायन नारायन सत्त्यभामा, मैं इसी समय देवराज इंद्र को संदेज भेजता हूँ, परन्तु किसके द्वारा? मुनिवल, नारजजी के द्वारा, और किसके द्वारा? नारायन, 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 नारायन रडाम मुनिवर सवभाग भती भवा, आप दोनों ने मुझे क्यों स्म्रण किया है, देवची देवी सत्यभामा पारिजात व्रक्ष की छाया में पुर्ण्यक व्रत का अनुष्ठान करना चाहती है इसलिए आपको देवलोग जाकर मेरी ओर से ये विंती देवराज इंद्र से करनी होगी कि वो पारिजात के व्रक्ष को सत्यभामा के उद्यान में लगवा दें प्रभू, परन्तु मुझे संदे है, देवराज आपके इस वनिती को स्विकार नहीं करेंगे क्यों नहीं, वे लोग पाल हैं और मैं लोग कल्यान के लिए तो उनसे एक व्रक्ष की कामना कर रहा हूँ वो तो ठीक है प्रभू, परन्तु देवराज तो भागवान शंकर को भी उस व्रक्ष को देने से एक बार मना कर चुके हैं उन्होंने भी तो माता पार्वती के पुन्यक वरत के लिए पारिजात मांगा था भागवन, क्या देव लोग की निधियों को प्रिथ्वी लोग पर लाना उचित होगा? क्या आप छीर सागर को प्रिथ्वी लोग पर लाने की सोच सकते हैं? क्या ये विधि के विधान के विरोधिन होगा भगवन? देवर्शी आपका कथन भी उचित है परन्तु मैंने तो देवी सत्वामा को पारिजात का व्रक्ष प्रत्वी पर लाने का वचन दे दिया है अब ये भी तो संभव नहीं कि मेरा दिया हुआ वचन जूटा हो जाए? यदि ऐसा हुआ तो संसार से सत्य का नाश हो जाएगा इसलिए आप इंद्र को मेरा संदेश जाकर दें जो आग्या प्रभु? नारायन, नारायन स्वागत है, स्वागत है देवर्शी, स्वागत है पधारें, पधारें कहिए, त्रिलोक में सब कुशल तो है ना? कुशल तो है? परन्तु आज मैं आपके पास एक अत्यावशक संदेश लेकर आया हूँ कहिए तो कहूं? अवश्य मोनिवर, अवश्य द्वारका धिश्री कृष्ण ने आपसे निविदिन किया है कि वे अपने सहधर्मिनी देवी सत्यभामा के पुन्यक वरत के सुफल के लिए आपसे पारिजात वरिक्ष की कामना करते हैं बस यही संदेश लेकर मैं आपके पास आया हूं देवेंद्र जी मृत्यू लोग में पारिजात के कामना हां श्री कृष्ण का तो यही कहना है तो क्या वो यहीं नहीं जानते कि इस समय मनुश्य योनी में हैं और प्रिथ्वी पर वास कर रहे हैं देव लोग को अमर्ता देने वाले पारिजात को प्रिथ्वी पर कैसे भेश सकता हूं किन्त देवेंद्र श्री कृष्ण तो देवी सत्य भामा को इसका वचन दे चुके हैं पचन दिया होगा परन्तु यह सब तो विधी के विधान के विपरीत हैं स्वयम ब्रह्मा जी ने पारिजात को स्वर्ग लोग में रखने की विवस्था दिये यदि पारिजात पृथ्वी पर चला गया तो भू लोग और स्वर्ग लोग में फिर अंतर ही क्या रह जाएगा मृत्य लोग में फिर देवता बनने की कामना ही कौन करेगा जो अच्छा कर्म करते हैं उसे देवी लोग में निवास का सुख मिलता है यदि मानव पृथ्वी पर ही स्वर्ग के सुखों का भोग करने लगेंगे तो फिर हम देवताओं को यग्य का भोग कैसे प्राप्त होगा हमारी तो मर्यादा ही समाप्त हो जाएगी मुनिवर देवेंद्र जिसे तुम ब्रित्य लोग का वासी समझ कर संसार के समस्त यग्य विश्ण का ही स्वरूप है उन्होंने ही बारह अवतार लेकर प्रिथी लोग की रक्षा किये वामन अवतार लेकर तीनों लोगों पर अधिकार किया है समुद्र मंथन के समय जो भी रत्न मिले थे वो सुवेंग विश्णु ने ही तो देवलोग को दान दिये थे और इस समय वो प्रिथी लोग पर धर्म की अस्थापना के लिए ही तो है क्या अभी आप उन्हें पारिजात नहीं देंगे नारायन नारायन नहीं मुनिवर्ब नहीं यदि द्वार का धीश चाहे तो स्वर्ग लोग के सारे आभूशन वस्त्र रत्न अपने उभोग के लिए मांग सकते हैं परन्तु पारिजात नहीं पारिजात तो स्वर्ग की शोभा है पारिजात तो स्वर्ग लोग की आत्मा है इसलिए मैं पारिजात को देने से स्पस्ट इंकार करता हूँ यही संदेश द्वारी का धीश को आप मेरी ओर से दे दें जैसी आपकी इच्छा देविंद्र नारायन, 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 नारायन कहिय मुनि राज, क्या कहा दिवराज इंदर ने? पारिजाद प्रिथि पर आ रहा है ना? नहीं प्रभू, देवराज इंदर ने तो पारिजाद प्रिथ्वी पर भेजने से स्पष्ट इंकार कर दिया क्या? स्पष्ट इंकार कर दिया? हाँ, देवराज स्वर्ग लोग के वस्त्र, रत्न, आभूशन सभी कुछ आपको देने के लिए तैयार हैं, किन्तु पारिजाद का व्रिख्ष नहीं अच्छा, तो क्या देवेंदर ये भूल गए कि स्वर्ग लोग के सम्मान की रक्षा के लिए मैंने अपना धर्म समझ कर नरकासुर से देव लोग की रक्षा की थी? और क्या ये भी भूल गए कि देव माता अधिती के कुंडल मैंने ही लोटाए थे? और अब वो पारिजाद देने से इनकार कर रहे हैं अब तो मैं पारिजाद उनसे लेकर ही रहूँगा चाहे मुझे इसके लिए देवराज इंदर से युद्ध क्यों न करना पड़े? युद्ध? तो क्या द्वार का धीश हमें युद्ध करने का आमंतर दे रहे हैं? यदि ऐसा है तो हम पारिजाद की रक्षा के लिए युद्ध के लिए भी तयार हैं। ठीक है देवर्जी यदि देवेंदर युद्ध के लिए तयार हैं तो युद्ध अवश्य होगा। हुआ हुआ है हुआ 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 है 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 है हुआ है है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है है हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ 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 झाल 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 मैं झाल झाल कर दो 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 जैगनेश हरे श्री जय गणेश हरे श्री जय गणेश हरे श्री जय गणेश हरे वक्रतुन्द महा काय सूर्यकाति समप्रभा निर्विग्णम कुरुमे देव सर्वकारेशु सर्वदा जय गणेश हरे श्री जय गणेश हरे श्री जय गणेश हरे जय गणेश हरे श्री जय गणेश हरे श्री जय गणेश हरे लंबो गरस्च विकटो विग्ननाशो गणाधिपा जय गणेश हरे जय गणेश हरे श्री जय गणेश हरे जय गणेश हरे श्री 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 जैगनेश हरे श्री जैगनेश हरे देवी अब खड़ी होकर पारिजात विक्ष से अपने यग्य की सफलता के लिए आशिरवाद मांगे आशिरवाद मांगेश हरे विक्ष राज, दिब्वे पारिजात, देवी सत्य भामा आपकी छाय में उस पुन्यक वरत का यग्या और अनुस्थान करना चाती हैं जिसकी पूर्ती से नारी को अपने जीवन के अंतिम सांस तक अपने पती का पूर्ण प्रेम प्राप्त होता है इसलिए आप प्रसंद होकर इन्हें अपने चाय में यग्य करने की आग्या दें और इन्हें इनके मनो कामना के सिध्धी का आशिरवाद प्रदान करें इसलिए प्रसंद होता है झाल झाल देवी वरिक्षिराज ने आपकी प्रार्थना स्विकार करके आपको यग्या आरम करने की आज्या दे दी और आपको सफलता का अशिर्वाद भी दिया है अब आप यग्या का संकल्ब कीजिए देवी इस यग्य के विधान के अनुसार संकल्ब करते समय कुछ दान भी करना पड़ता है दान? हाँ दान कहिए क्या दान कर दूँ और कितना दान कर दूँ? कितना दान करने की बात नहीं है देवी दान का महत्व या दान का मोल मात्रा से नहीं तोला जाता भावना से तोला जाता है अर्थात? नारायन, नारायन अर्थात यह कि यह मृत्यू लोग वास्तों में कर्म लोग है यहां कर्म करने से इस प्रेकार यग्य और वृत आदी धार्मी कर्मों का फल अवश मिलता है सिद्धियां भी मिलती है परन्तु यहां बिना मोल के मुफ्त में कुछ नहीं मिलता हर फ्हल की हर सिद्धि की कीमट किसीने किसी दूसरे रूप में देनी ही पड़ती है सो जब मानव कोई ब्रत अथ्वा अनुस्ठान के द्वारा अपने भाग से अधिक पाना चाहता है तो उसे किसी दूसरी शकल में उसके बराबर की कीमत देनी पड़ती है दान देने का यही भाव है तो बोलिए अपनी कामना सिद्धी के लिए मुझे कितनी कीमत देनी होगी कितना सोना, कितने रत्म, आभूशन जो चाहिए जितना चाहिए मैं उतना दान करने के लिए तयार हूँ पुन्यक वरत की सिद्धी के लिए दान देने का ऐसा विधान है कि जो वस्तू आपको सबसे अधिक प्रिये हो उसी का दान करना पड़ता है। सो आप ये बताईए कि इस संसार में क्या आपको हीरे मोती, आभूशन, सोना ये ही सबसे अधिक प्यारे हैं। नहीं तो फिर आपको इस संसार में सबसे अधिक प्यारा क्या है। सबसे अधिक प्यारा हाँ, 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 सबसे अधिक प्यारा, सोचिये, क्या है, कौन है, जो आपको सबसे अधिक प्यारा हो। मेरी लिए इस अंसार में सबसे अधिक प्यारा केवल एक है कौन कौन मेरी पती द्वार का धेश नारायन नारायन तू बास तै हो गया देवी आपको मुझे द्वार का धीश ही दान करने पड़ेंगे लीजे दान का संकल्व कीजिए द्वार का धीश का दान देवर्शी यह आप क्या कह रहे हैं मैं इसलिए तो यह व्रत कर रही हूँ कि मुझे मेरी पती का सबसे अधिक प्रेम मिले और मैं उन्ही को दान कर दूंगी तो मैं उनका प्रेम कैसे पाऊंगी यह आपके दान की कैसी रीती है यह दान की रीती नहीं है देवी यह मृत्य लोग की रीती है जो मानव जितना अधिक पाने की चेस्ठा करता है उसे उससे अधिक देना पड़ता है यही कर्म लोग का विधान है यह कैसा विधान है देवर्शी जिसके लिए मैं यह यग कर रही हूं और उसी को मैं खोदूं मुझीवर क्या उनकी बदले में किसी और वस्तू का दान नहीं कर सकती क्या कोई और उपाए नहीं एक उपाए है वो क्या देखे दान तो आपको आपके सर्वप्री वस्तू का ही करना पड़ेगा किन्तो हाँ ब्रामन को दान की हुई वस्तू फिर उससे खरीदी भी जासकती अर्थाथ यह कि ब्रामन उस चीज की जो कीमत मँंगे वो कीमत उसे दे कर उससे चीज वापस खरीद लीजीए अच्छा ऐसा हो सकता है ना रायन यह तो ब्यापार की बात है देवी अगर ब्राह्मन मान जाए तो उसे कीमत दो अपनी चीज ले लो तब तो ठीक है यदि स्विकार है तो जल्दी से दान का संकल्ब कीजिए अनुस्ठान के मोहरत की शुप गड़ी मिकली जा रही है देवी यह लीजी जल लीजिए लीजे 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 अब कहिए अपने सार्थक व्रत की सिध्धी के लिए मैं कृष्ण पतनी सत्यभामा अपने पुरोहित ब्रह्मा पुत्र नारत को अपने पती का दान करती है अपने पती का दान करती है अब यह जल द्वार का धीश पर छिड़ेक दीजिए नारायाने नारायाने द्वार का धीश अब यहां खड़े खड़े क्या कर रहे हो हमारे लिए कुछ काम करो आज्या करें स्वामी स्वामी हां हमें भूख लगी है अंदर जाकर हमारे कलेवे का कुछ प्रबंध कीजिए देखे चटनी हमें बहुत अच्छे लेगती है इसलिए अपने हाथों से हमारे लिए स्वादिस्ट चटनी बनाईए चलिए आपको मैं रसोई घर दिखा दूँ जो आज्या स्वामी चलिए स्वामी यह क्या देवर्शी मैंने दान किया है इसका अर्थ यह तो नहीं कि आप द्वारकाधिश को ही लेके चले जाए ना रहाइन द्वारकाधिश अब आप ही समझाईए देवी सत्यभामा को कि दान का अर्थ क्या होता है दान का अर्थ तो वही होता है मुनिवर जैसा आप कहते हैं अब आप हमारे स्वामी है और हम आपके दास जैसा आप कहेंगे वैसे ही करना मेरा धर्म है ऐसा कैसे हो सकत यहां मेरी होते हुए आप किसी के दास नहीं हो सकते परंटु आपने तो दान करके मुझे अगर दान करती है तो मुझे नहीं करना यह दान्वान दान नहीं करोगी तो आपका पुन्यक वरत कैसे सफल होगा नारायन नारायन सभी रानियों में सबसे अधीक प्रेम आपको फिर कैसे मिलेगा देवी मुझे नहीं करना यह से पुन्यक वरत का अनुष्ठान देवरिशी जिससे मेरा पती ही छिन जाए मुझे नहीं चाहिए सवरानियों से अधीक प्रेम मुझे मेरा पती लोटा दो मुझे मेरा पती लोटा दो मुझसे भूलो गई देवरिशी मुझसे भूलो गई मुझे शमा कर दो देवरिशी मुझे शमा कर दो मुझे शमा कर दो देवरिशी अब क्या आग्या है प्रभू अब तो इनका अंकार टूट गया है छोड़ दूँ नहीं देवरिशी नहीं अभी अंकार नहीं टूटा अभी तो किवल इशा की दीवार टूटी है मुझे शमा कर दीजे देवरिशी यह किवल भावना का उबाल है यह भावकता के आसू है जो मन के उपनी मैल को धो रहे है परंत मन की गहराईयों में जो अंतर मन है अहंकार की जड़े तो वहां तक फैली हुई है हमें तो अहंकार की चड़ों को खाड़ना है ना जैसे आपके आज्या प्रभू अच्छा तो यह दोनों मिलकर नाटक कर रहे हैं मेरा दान वापस कर दीजे देवरिशी मेरा दान वापस कर दीजे यह कैसे हो सकता है देवी दिया हुआ दान कहीं वापिस लिया जाता है और फिर द्वार का धीश जैसी अलोकिक वस्तु का दान पाकर उसे वापिस कर दूँ मैं इतना मूर्ख नहीं हूँ देवी जाईए अपने यग्ग की तैयारी कीजिए मैं तनीक रसोई में जाकर जलपान करता हूँ चलो द्वार कधीश चलो चलिए सामी मैंने कहा न मुझे नहीं करना कोई यग्ग वकिए अच्छी बात है मुझे भी ऐसे यजमान की पुरोईताई करने का कोई चाव नहीं जो अपने वचन पास स्थिर नहीं रहती कभी दान कर चलीजिए नहीं तो इन ब्राह्मनों को दक्षिना देकर विदा कीजिए चलिए भीया हम रसोई में जाकर जलपान करते हैं चलो जी सौमी अरे क्या कर रही हो सौमी गुस्सा करेंगे छोड़ो सौमी अरे भीया कहा रुक है जल्दी चलो जल्दी अभी चटनी पीसनी है चल चलो जलो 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 को जलो बीच हम आरे कम पुस्सा करेंगे जलो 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 फी मम आपके सौमी नहीं हैं फम अरे दास है नारायन, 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 नारायन ना द्वार कादीश, उन्हें रोकिये दीदी, उन्हें रोकिये मैं भी क्या कर सकती हूं सत्यभामा और तुमने भी कुछ बिला सोचे विचारे द्वारी का धिश को दान कर दिया मुझे शमा कर दीजे, मुझे भूल हो गई, इश्या ने मुझे अंधा कर दिया था मुझे शमा कर दीजे, मैं जानती हूं क्या आपकी बात ना मुनी राज टालेंगे नहीं द्वार कादीश इस समस्या का समाधन केबल आप ही कर सकती है दीदी, मैं आपकी छूटी बेहन हूं मैंने इश्या वर्ष अपनी स्वार्थ के लिए आप से इस पर्दा करनी चाहिए, मेरी भूल को शमा कर देजे दीदी, मुझे शमा कर देजे दीदी, बेहन सत्यमामा से जो भूल हो गई है, उसका फल हम सब को भोगना पड़ेगा यदि दिवर्षी नारत द्वार का धीश को साथ ले गए, तो हम सब जीते चीह ही मर जाएंगी, इस समय आप ही हमारी सहायता कर सकती हैं चलो देखते हैं क्या हो सकता है, चलो क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, हरे हरे क्रिष्णा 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 अदीश्ना क्रिष्णा सच्छी दानंदर उपाया विश्व पत्या दिहेत वे तापत्लय विनौशाया स्रीक्रिष्णाय वयम्नुमहाँ स्रीक्रिष्ण को बिंदरे मुरारे एनात नाराये वासुदेया स्रीक्रिष्णाय वियम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्नुम्न कर देवरिशी मेरा दान वापस कर दीजे ये कैसे हो सकता है देवी दिया हुआ दान कहीं वापस लिया जाता है और पिर द्वार का धीज जैसी अलोकिक वस्तु का दान पा कर उसे वापिस कर दूं मैं इतना मूर्ख नहीं हूँ देवी जाइए अपने यग्य की तैयारी कीजिए मैं तनीक रसोई में जाकर जल्पान करता हूँ चलो द्वार कधीश चलो चलिए सौमिनी मैंने कहा न मुझे नहीं करना कोई अच्छी बात है मुझे यजमान की पुरोईताई करने का कोई नहीं तो इन ब्राह्मनों को दक्षिना देकर विदा कीजिए चलिए भईया हम रसोई में जाकर जल्पान करते हैं चलो जी सौमी अरे क्या कर रहे हो सौमी गुस्सा करेंगे छोड़ो सौमी अरे भईया कहा रुक जल्दी चलो जल्दी अभी चक्नी पीसनी है चलो अरे चल अरे चलो जी अभी आपके स्वामी नहीं है हमारे दास है नारायन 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 शेड़ायन नारायन रूख जबढ़िए दीजी अब आप히 कुछ क्रिये न मुली रात बिले कुछ सुनते हैं न कर कादे बोगी दीदी उन्हीं मैं भी क्या कर सकती हtonur सत्यभामा और तुम्हे भी कुछ मिला सोची विचारी द्वारी का धिश को दान कर दिया मुझे शमा कर दीजे मुसे भूल होगी इर्ष्या नो मुझे अंधा कर दिया था मुझे शमा कर दिजे मैं जानती हूँ क्या आपकी बात ना मुनिराज चालेंगे, ना ही दोर कदीष. जलो देखते हैं क्या हो सता है, जलो. जो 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 स्वामी आप ये क्या कर रहे हैं चटनी पीस रहा हो देवी चटनी हाँ ये कोidd aqua नहीं देवी इस समय मैं द्वार कटीश नहीं हूं इस समय मैं तो देवर्शी नारत का किवल एक सेव कूं सेवक, त्रिलोगी का नाथ, एक प्रामन, पुरोहित का सेवक, ये काया कल्प मेरी कल्पना में नहीं आता, प्रभु ये कल्पना की नहीं, यथार्थ की बात है देवी, मेरी पत्नी ने इस प्रोहित को मुझे धान में दे दिया है, पत्नी ने दान में दिया है, परन्तु मैंने तो आपको दान में नहीं दिया है, देवी सत्य भामाने ने दान कर दिया है, सत्य भामा इनकी पत्नी है की नहीं? इस बात से मुझे कोई मतलब नहीं. आप केवल इतना बताइए कि मैं इनकी पत्नी हूं की नहीं? हाँ हाँ परन्तु. परन्तु परन्तु कुछ नहीं. आप ही बताइए कि मैं आपकी पत्नी हूं की नहीं? नारायन नारायन अवश्य बलकि आप तो हमारी प्रथम पत्नी हैं तो आप बताईए रिशिवर कि आप मेरी अनुग्या लिये बिना मेरे पती को अपना दास बना कर कैसे लियाए बताईए बताईए मेरे पती पर आपका क्या अधिकार है आपके पती पर मेरा कोई अधिकार नहीं है देवी ठीक इसलिए इसलिए मैं अपने पती को अपने साथ लेकर जा रही हूं चलिए स्वामी नारायन सेवर चटनी हाँ चटनी अरे चलिए स्वामी ये ये चटनी घोटना आपको नहीं आएगा इसे देवर्शी स्वेमी घोट लेंगे आप चलिए वा zach casino क्यों नहीं आता ञां चकर तो थें चटनी स्वाधिस बनी हमारी चक टी वाव ओस्रमी वा वाव क्या है सवामी क्या चटनी है क्या चटनी है ना इसमें नमक है ना मिर्ची है अरे यह चटनी नहीं है घास है घास ले चलिए गया को चारे में खिला देंगे चटनी पीसेंगे करपा करके अपने कख्ष में चलिए आईये चलिए यह तो यह देखिए यह किया है आपने देवी डेवी आईये प्रभूब चलिए ना रायन ना रायन ब्राह्मन से इस प्रकार धोखा नहीं होने दूँगा देवी श्री कृष्ण अब मेरी संपत्ती है मेरी सत्य भामा ने इन्हें दान कर दिया है परन्तु श्री कृष्ण अकेली सत्य भामा के तो नहीं है मेरे भी है और मेरे भी है सत्य भामा के भी है हां तो इसका ये अर्थ हुआ कि श्री कृष्ण में आप सब का हिसा है तो इसका ये अर्थ भी हुआ कि सत्यभामा केवल अपने हिस्से का क्रिश्न दान कर सकती है आपके हिस्से का नहीं बिल्कुई ब्राह्मन के साथ धोखा हो गया समपत्ती के और हिस्सेदार भी निकल आए करुण कोई बात नहीं पूर्ण त्रिलोग नाथ ने सही अर्ध त्रिलोकी नाथ ही सही कि से अब तो एक ही तरीका है कि सत्यभामा के इससे वाला खृष्ण मुझे दे जाओ अपने वाले हिस्से का क्रिश्ण आप ले जाओ हा mm क्या हाँ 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 तर्क में आप जीत गई देवी रुकमनी आपकी बात मैंने माल ली सो देवी सत्यभामा क्रिप्या यह बताईए कि स्वी कृष्ण के हाथ पाऊं आख कान आदी में से आपके हिस्से में क्या आता है बस उतना मुझे दे दीजिए नारायन नारायन अब क्या करी मैं भी कुछ निंग कर सकता है अब कर देवी सत्यभामा कुछ तो कहिए आप क्या दे रही है मुझे मैं समझ नहीं पारी है देवरशी कि मैं आपको क्या उत्तर दूं इन त्रिलों की नात में मेरा कितने हिस्स्रे पर अधिकार है मैं तो ये भी नहीं जानती एक दिन ऐसा था जब मैं समझती थी कि इन पर केवल मेरा ही अधिकार है और एक आज का दिन है जब मेरा वो अहंकार तूट चुका है आज मैं जान चुकी हूँ कि ये मेरे तो क्या किसी के भी नहीं है और सब के भी है तिर लोकी के समस्चराचर प्राणियों में एक मात्र आधार यही तो है मैं तो इनके कोटी-कोटी भक्तों में से एक तुछ गुड़ी और एहिंकारी भक्त हूँ और इनके हिदे की विशालता देखिए कि मुझ जैसी एहिंकारी भक्त की बात रखने के लिए यह आपके सेवक बने चट्मी पीज रहे हैं मेरी इस बहेंकर भूल का कुई प्रायश्चित हो तु मुझे बताइए उस प्रायश्चित की कीमत यदि मेरी प्राणों से चुका ही जा सकती है तो मैं इस इश्च्छ अपने प्राण आपके चरणों पर लोचाबर कर निकली तैयार हूँ मेरी प्राण लेलीजे मुनिवर्ण मेरे स्वामी को मेरे वचनों से मुक्त कर देजे नारायन नारायन नहीं देवी नहीं आपके प्राण तो मैं नहीं ले सकता वह तो काल भगवान के संपत्ती है इसलिए प्राणों को अमुल्य कहा जाता है हाँ यदि प्रैश्चित के तौर पर इनके बदले में कोई कीमत चुकानी हो तो प्राणों जैसी अमुल्य वस्तु को छोड़ कर कोई मुल्यमान वस्तु इनके बदले में दे दो हम इने मुक्त कर देंगे सच हाँ देवी अपने पती के लिए आपके हिर्दे में इतनी गहरी भावना देखकर मेरा हिर्दे भी पिघल गया सो मैंने इन्हें मुक्त करने का निश्चे कर लिया है सो आप इनका कुछ तो मोल चुका दो कुछ क्या मुनिवर इनकी बदले में तो मैं आपको इतना दूंगी इतना दूंगी जितना आज तक आपको किसी ने ना दिया होगा मेरे पास ऐसी अमूल मडियां है ऐसे ऐसे रत्न है इतना सोना है कि आप समयकते समयकते ठक जाएंगे परन्तु सोना खत्म नहीं होगा नारायन नारायन मैं इतने धनका क्या करूँगा देवी शास्त्र कहता है कि ब्रामन को लो भी नहीं होना चाहिए मैं तो उतना ही लूँगा जितने शास्त्र में मर्यादा है शास्त्र में कितनी मर्यादा है शास्त्र कहता है कि इस परिस्थिती में इनके तोल के बराबर कोई भी पदार्थ दे दीजिये, बस प्राष्चित स्विकार हो जाएगा. कोई भी पदार्थ? अर्थात? ना रायन, ना रायन, अर्थात कुछ भी देवी, कुछ भी. फल हो फूल हो अन हो चावल हो चाहे पत्ते ही हो देवी जो कुछ भी हो आप श्रद्धा से इनके तोल के बराबर देंगी वो मैं स्विकार कर लूँगा धन्यवाद दिवरशी परन्तु जब सत्य भामा इनका तुलादान करेगी तो फूल पत्तों से नहीं सोने चांधी से करेगी मारिक मोतियों से करेगी नारायन नारायन जैसे आपके इच्छा देवी तुलादान का प्रबंध कीजे जी नारायन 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 कृष्ण जी को तोलने चली है एक दिवानी जगत पति को तोलने चली है एक दिवानी कैसा है ये साहस कैसी बुद्धि मानी कृष्ण जी को तोलने चली है एक दिवानी जगत पति को तोलने चली है एक दिवारी क्या कोई उनका मोल लजाए किन रतनों से तोला जाए धर्म अर्थ काम मोक्ष के स्वयं जोगानी धिश्न जी को तोलने चली है एक दिवारी जगत पति को तोलने चली है एक दिवारी भेत जिन का भेत ना जाने आगम जिन को अगम बखाने चाहे रख दो सिष्टी सारी क्रिश्न का पलेडा फिर भी भारी पीरापन्ना मानिक मोती प्रभु समता इनसे कभु होती तोल माने का प्रश्न कहां है क्रिश्न सा तूजा क्रिश्न कहां है माया पति को जाने न माया पति की राने क्रिश्न जी को तोल में चली है एक दिवानी जगत पति को तोल में चली है एक दिवानी जेवी सत्य मामा नारायन नारायन जाओ और लेकर आओ लेकर आओ जाओ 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 अजाओ जाओ जाओ ये चम की ले भथर तेरे एहम की भाशा बोल रहे रत्मों के गोश्ट टोल रही हैं तू हर तेरा रिदय के खोल रहे हैं तोल रही तू शी हरी को तोल रही तू शी हरी को हर तेरी भक्ति को तोल रहे हैं तोल रही तू शी हरी को हरी तेरी भक्ति को तोल रहे हैं आपन जाने के तो हे प्रभु तेरे एहम की ग्रंतिया खोल रहे हैं आपने जाने के तो हे प्रभु तेरे एहम की ग्रंतियां खोल रहे विभल होकर भक्त हिर ऐसे पुकारा नहीं तो पसी जेंगे कैसे एहम की आच पे दंब की हाणी में एहम की आच पे दंब की हाणी में नहा के तंदूल सी जेंगे कैसे भाव का हो जो अभाव सभाव में तरस नागर रीजेंगे कैसे देवी सत्यभामा नारायन नारायन एकने पर भी द्वार का धिश वहीं की वहीं बैठे हैं जाओ थोड़ा जेबर और लेकर आओ की श्राव में अभाव जब धुप देडि De काली की जाओ बैँ में अट्वा'smer की आओ जब की वहीं की वहीं बैँ यहां भी कुछ नहीं है, यह भी खाली हो गया, यहां पर तो कुछ भी नहीं बचा, चलो महारानी, अब तुमाँ कुछ भी नहीं बचा, मनीरतनों के कोश जब अरपन कर गई हार, तन के आवुशन बचे, वो भी दिये उतार, नहीं बीजे करतार, अर्णानी, वो यहां थाली हो गया, है, झाँली होुशन से बत्तो Knights, जहां पिरूधूनों के इसना घर्णाना है, झाल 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 द्वारी कदीश अब तो सत्य भामा पर कृपा कीजी मेरी कृपा तो सब पर रहती है देवी तो फिर सत्य भामा की इतनी कठिल परिक्षा क्यों ले रहे हैं आप परिक्षा तो सब को देने ही पड़ती है सत्य भामा केवल स्वन से मुझे तॉलना चाहती है परन्तु ये भूल गई है कि नारी के पास इन आभूशनों के अत्रित और भी बहुत कुछ है वो क्या द्वारी कदीश नारी का मन उसका समणपन भाव उसकी आत्म आभूशन तो केवल दे को सुन्दर बनाते हैं देवी मन को नहीं तो फिर सत्यभामा का मन भी सुन्दर बनाईए ना वही तो कर रहा हूं देवी क्या तुम सत्यभामा के साहता नहीं करोगी क्यों नहीं करूंगी वो मेरी छोटी बहन जो है देखे न अब तो उसमें अपने अलंकरन भी आप पर चड़ा दिये हैं देवी यह अलंकरन नहीं यह सत्यभामा के अहंकार की बेडियां हैं जिने एक एक करके तोड़ना होगा यह तो उसके मन की शुद्धी का पहला चरण है अब तो उसने अपने शरीर के अहंकार की सारी बेडियां उतार दी हैं अब तो प्रसन्य हो चाहिए प्रभू उसकी रक्षा कीजिए अपनी बहन की रक्षा तो तुम ही कर सकती हो रुक्मणी और यह बात तुम अच्छे तरह जानती हो जो आज्या प्रभू जो आज्या प्रभू धीदी मेरे पास जो कुछ था मैं सब कुछ इने अरपन कर चुकी हूँ परन्तु द्वारका धिश अपनी लीला किये जा रहे हैं आप आप देख रही है न दीदी सत्यभामा अभी सब कुछ कहा अरपन किया है तुमने यह देखो लेश मात्र भीशेश है जब तक मान गुमान सब तक रिदय प्रवेश नहीं करते श्री भगवान हर का यही विधान यह मुद्रिका अभी भी तुम्हारे पास है आभूशन तो देह के बहारी आडंबर होते हैं पगली इनके सहारे तुम श्री कृष्ण को तौलने चली थी परन्तु देख लिया ना इनका कौतुप इन्हें अपनी आत्मा के अनुराग से तौलो सत्यभामा एक पत्मी की भावना से तौलो यह सोने के आभूशन तुम्हारे अहंकार के प्रतीक थे अच्छा क्या उन्हें अरपन कर दिया अब एक भक्त की माती इन्हें पुकारो भक्ति और प्रेम से यह हार जाएंगे धन और अहंकार की शक्ती से नहीं लो यह अंतिम मुद्र का पूरी श्रधा के साथ चढ़ा दो और इसके साथ अपनी आत्मा भी चढ़ा दो इस तौला पर मिश्चही जीत तुम्हारे होगी सत्यभामा धन का अहंकार छोड़ो यह तो तुलसी के पत्ते से भी रीच जाएंगे यह जो कर दो प्रेम प्रीति केहमाल जोल पल बिक गय क्रिपा निजान। वप्पी भरे इक पात से हार गय भगवान। नारायन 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 नारायन। लो प्रभु, जितना पात आपने मुझे पढ़ाया था, उतना नाटक मैंने पूर्या कर दिया। और कोई आज्या। अच्छा, तो इस नाटक की सूत्रधार आप ही थे। हाँ सत्यभामा, इस ब्रमांड में जितने नाटक होते हैं या हो रहे हैं, उन सब का सूत्रधार मैं ही हूँ। देवी रुक्मनी इस बात को भली भात ही जानती है। अब समझी मैं, आपकी लिलाओं के रहस्त, मुझे अब दीदी से ही जानने पड़ेंगे। देवरशी आपने मेरी अंतरात्मा को अहिंकार के दोश से मुक्त करवा दिया। उसके लिए आपको कोटी-कोटी धन्यवाद मुझे आशिरवाद दीजे। कि फिर कभी मेरी आत्मा में अहिंकार का प्रवेश्णा हो। देवी सत्यभामा उसके लिए प्रानी को श्री कृष्न की भक्ती का कवच पहनना पड़ता है। और भक्ती भी यही प्रदान करते हैं। मेरा अशिरवाद है कि इनकी कृपा आपर सदा बनी रहे। नारायन, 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 नारायन आपे! हार गडुदी नी क्षिन की! हार गडदी नी क्षिन की! हार! कि कन्हया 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 कहां गया होगा हमेशा ऐसा ही होता है जब भी मैं इसे मिले आता हूं यह कहीं और चला जाता है कन्हया कहां हो तुम मैं यहां हूँ दो भीया कहां ते तुम कन्हया हां मैं जितनी जोर से गदानी चलाता हूं उतने जोर से तुम्हें पुकार आता तो मेरी पुकार सुनकर तुम आये क्यों नहीं? मुझे आपकी पुकार सुनाई नहीं दी दव भीया दव भीया आसन तो ग्रहन कीजिये अब मुझसे नाराजन दव भीया मुझे सब भूल हो गई दाव भाईया आप मेरे बड़े भाईया हैं आप मुझे जो भी सजा दोगे वो मुझे स्विकार होगी कि दाव भाईया इसका अर्थ है कि आप मुझे पर नाराज नहीं है अरे कनिया तुम पर नाराज होने का अर्थ है अपने आप पर नाराज होना तो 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 आपके चेरे पर वो वो भाव वो एक नाटक का अंश था नाटक कनिया मैंने सोचा कि हमेशा तुम ही नाटक करते हो क्यों आज मैं भी नाटक कर लू कियों कैसा रहा मेरा नाटक मैं तो मनी मन आतंकित हुआ था आपके चेरे पर जो भाव थे उससे तो लग रहा था कि आप बहुत गुसी में थे और यह कभी तो साथ में लेकर आए दें गदा गदा अब अब हमें यह नाटक हर रोज करने होंगे कनिया हर रोज अब हमें कभी प्रेम का तो कभी घुश्य का अभने करना होगा हाँ अब हमें कभी गोड़ा बनना होगा कभी हाथी बनना होगा अब हमारे यह महल यह महल खुशी से जूम उठे गा क्या जूम उठे गा दाव भाहां अरे च्रहिए अब मैं और तुम याने के तुम और मैं हम दोनम मामा बनने वाले मामा इसका अर्थ इसका अर्थ यह है कि हमारे बहन सुभद्रा कर्भुवती है अरे यह तो बहुत शुप समचा रहे है है ना परंटी समचा देने के लिए आप हाथ पर गदा लेकर क्यों आए गदा हाँ करें करें हम वह अजय चला रहा था वह पारिणि मुझ्स आगर कहा के इंद प्रस से कोई रूट आया है मैंनों उसे वहीं बुला लिया वहीं उसने मुझे यह शुब समाचार सुनाया और वहीं शुब समाचार मैं तुन्हें सुनाने यहा भाग भाग तुम भूल रहो कि हमारा भांजा एक वीर पुत्र है और फिर उसके दोनों मामा भी तो माविर हैं, हाँ, कनिया, मैं तो कहता हूँ कि हमारा भांजा मिट्टी के खिलोनों के साथ खेलेगा ही नहीं, वो तो धनुष, और गदा जैसे खिलोनों से खेलेगा, कि गनेया मैंने तो तै कर लिया है क्या तै कर लिया दो भीया यही कि मैं अपने भांजे को दुनिया का सरुस्रिष्ट गदाधर बनाऊंगा मैं उसे घधाचलाना सिखाऊंगा और अगर अगर सिखते उसने कोई गल्ती की तो मैं उसे ऐसे टाटूंगा ऐसे डाटूंगा कि वो रोपड़ेगा हैell कि अफissements जब वो रोएगा तो मैं उसे मनाने के लिए मूण नी बजाऊंगा हाँ है issant धुटेय oggiたい आपक करना करें हैं और आज का सुझते आप बूल रहे हैं आज का वास्तो क्या है आज का वास्तो आज का वास्तो यह है कि मेरी प्यारी ननंद रानी सुभध्र गर्भवती है यह शुप समचार तो हमें पहले ही मिल गया थे समचार तो आपने आधां सुन लिया है प्रभू आधा मतलब यह कि इंद प्रस्त में सुभध्रा की गोद भनने का समारों होने वाला है, दूत उसी का संतेशा देने आये था, आप दोने ने केवल इतना सुन लिया, कि सुभदर कर्व बती है, भसुआ है, दाव भाईया, आप तो भांजे को गदा चलाने की शिक्षा देने लगे, और ये महान भाव, मुरली से उसे प्रसंद क करने निकले थे, अरे, अब हमें तयारी करने चाहिए, इंदपरस्थ हमारी और से किसी को भेजने की, अब तयारी करने चाहिए, मेरी प्यारी ननतरानी सुभदरा का सम्मान करने की, उसे भेट भेजने की, हाँ, कनेया, अब हम दुनों को ये सब भूल ही गए, हाँ दाव भीया हम तो अपने भांजे के आगमन के कल्पना रंजन का आनंद ले रहे थे कनहिया मैं सोचता हूँ कि क्यों ना अक्रूर जी को ये सारे भेट वस्तुएं लेकर इंदप्रस्त जाने का आदेश दू आपका उचित ने दो भीया हूं वो सारा सामान जिसे हमारी और से इंदप्रस्त भीजवाना है उसे जल्दी से भीजवा दीजिए ताकि गोद भराई के समारों तक समय से पहुँच जाए अवशिदाव भैया हूं बड़ी मंगल मही घड़ी आई सजनी शुब गोद भराई के बढ़ाई सजनी सारे नगर में बातों मिठाई सजनी बड़ी मंगल मही घड़ी आई सजनी सर्व सुहागिन आओरी बड़ भागिती गोज भराऊरी मेरा मिठाई फन नाओरी सुब गोद भराऊरी गोद भराऊरी मंगल गाऊरी सुरूहाद असिसल नाओरी सर्व सुहागिन आओरी सुभद राँ की गोज भराऊरी कुंती बात कोश सब खोला ये है दूर लवक्षड रतलों से तोला हर्श की बेल हुई हरियाली पाच मुना देगी पाच चाली आजल तो पैलोरी मन चाहा धन पाउरी अजल में हर्श पाच की बाच हुई आजल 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 राच मुना पाच की बेल आजल पाच की अजल इंद्ट अजल अजल प्सअ आजल आजल इंद्ट आजल सिर्ट आजल कर दो मैं था प्रण दो आपड़ान है क्रिश्न आर बलराम से बातुन पान्डव कुल वीरों का है कुल वीर का सुत महाविर बलेगा कुछल बलता नाम करेगा लनना की कुछ नर्म आरी मईया पे बली बली जारी सर्वर शुहा दिन आरी सुभरता की गोद बराओरी बड़ी मंगल मही घरी आई सजनी शुट गोद भराओं की बथाई सजनी तारे नगर में बातों मिठाई सजनी बड़ी मंगल मही घरी आई सजनी बड़ी मंगल मही घरी आई सजनी प्रिष्णा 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 किसना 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 हरे हरे सची दानंदर उपायत विश्व पत्या दिये तवे तापत्य विनुशाय श्रीक्रिष्णाय वयं महा श्रीक्रिष्ण को बिंद्र अजे मुरारे एनात नारायन वासुदे राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण श्रीक्रिष्णाय वासुदे श्रीक्रिष्णाय वासुदे कि मित्रता की कहते हैं कि दोस्ती हो तो क्रिष्ण और सुदामा जैसी और दोस्त हो तो श्रीक्रिष्ण जैसा श्री क्रिशन के जीवन में सुदामा के साथ उनकी मित्रता का ध्याय बड़ा ही मधुर और मार्मिक है जिसमें पग पग पर इतनी गहरी भावक तच भरी हुई है कि ये कथा कहते कहते या सुनते सुनते कई बार आँखों में आसु आ जाते है शोदकारों के अनुसार कृषन सुदामा की कहानी भारत और विदेश की कई भाशाओं में लिखी गई है बंगला, मलेयाली, कश्मीरी भाशाओं के अतिरिक्त, उर्दू और फार्सी भाशाओं में इस अनुपम मित्र कथा का गान किया गया है काशी के काविरसिक लाला भगवान दीन ने प्रियदर्शी के नाम से इस कथा को लिखा तो माराश्ट्र के आनंद दास ने उर्दू शायरी में इसका वर्णन 1884 में किया इस कथा के आधार पर रंग मंज के लिए कई नाटक लिखे गए सोयम हमने अपने बच्पन में कृषिन सुदामा नाटक लहौर के रंग मंज पर देखा है प्रंतु इन सब कवियों के मकाबले पर हिंदी के एक कवी नरोतम दास ने सुदामा चरित के नाम से जो कविय लिखा है उससे अधिक रस्मे कविय किसी भी भाशा में किसी भी कवी ने नहीं लिखा इसलिए कितनी शताब्दियों के फशाद भी लोग उनकी शब्दावली को नहीं भूल सके सीस पगान जगात अनपे प्रभू जाने को आही बसे के ही ग्रामा धोती फटी सी लटी दुपटी अरुपाय उपानहन की नहीं सामा द्वार खडो दुज दुर्वल एक रहो चकी सो बसधा अभी रामा उचत दीन दयाल को धाम बताबत अपनो नाम सुदामा यह कहानी है दो दोस्तों की जो बच्पन में एक ही गुरू के आश्रह में पढ़े कृष्णिक राजकुमार था और सुदामा एक गरीब ब्राह्मन पुत्र इसी काल में उनके बीच बड़ी गहरी मित्रता हो गई अब बोलो मुझे अपना मित्र बनाओगे कि नहीं तुम तो सच मुझ भगवान की तरह ही उदार हो आज जीवन में पहली बार किसी को मित्र बनाने का आनन पाया है मित्र फिर दोनों बड़े हो गए श्री कृष्ण द्वार का धीश बन गए लेकिन सुदामा की सिती में कोई फर्क नहीं आया बलके सुदामा की शादी हो जाने के बाद परिवार के बढ़ जाने से सुदामा गरीब से भी अधिकरीब हो गया इस कहानी में दो मित्रों की गहरी दोस्त्री का चितरन किया गया है इन में से एक भगवान है तो दूसरा है दीन गरीब सुदामा एक पूर्ण काम दूसरा निशकाम एक नियामक है जो नियम बनाता है तो दूसरा सैयम ही जो नियमों का पालन करता है एक ब्रह्म है दूसरा जीवात्मा एक संपन्न है दूसरा विपन्न दरिद्र श्रीमत भागवत में महरशी वेद व्यास ने सुदामा का चरित्र बियान करते हुए लिखा है कि सुदामा एक ब्रम ग्यानी ब्रामन था ब्रम ग्यानी होने के नाते वो जानता था कि ये निर्धनता और गरीबी के कष्ट उसके अपने ही पिछले जन्मों के कर्मों के फल है इसलिए उस फल सुरूब दुख को भोगे बिना उसे मुक्ती नहीं मिल सकती इसलिए वो बड़े धीरिच के साथ गरीबी के दुख सहरा था प्रंतु उसकी पत्ने उस पर बहुत जोर देती रहती थी कि जिने तुम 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 तुम्हारे मित्र हैं तो उसे साहिता क्यों नहीं मांगते प्रंतु सुदामा को श्री कृषिन के आगे मदद के लिए हाथ पहलाना स्विकार नहीं था अब देखने वाली बात ये है कि सुदामा श्री कृषिन का परम भगत भी था फिर भी वो क्यों क्रिशिन से मदद नहीं मांगता था क्योंकि जो सच्चा भगत होता है वो तो भगवान से इस प्रकार का कोई नखरा नहीं करता कि मैं नहीं मांगूंगा भग तो पून रूपेन समर्पित होता है विनमर होता है उसे भगवान से कुछ मांगने में कुछ भी कहने में कभी कोई शरम नहीं होती कोई लाज नहीं होती, जैसे एक सूफी कवी ने कहा है, कंजनी बन्या मैनू शरम नावे, मैनू नच के यार मनावन दे, अर्थात यदि मेरे नाचने से मेरा प्रभू मुझ पर रीज सकता है, तो मुझे एक वेशिया की तरह नाचने में भी कोई शरम नहीं है, सुदामा इस का और दूसरा मित्र का, भक्त वाले रिष्टे में तो कोई लाज नहीं थी, कोई जिजग नहीं थी, परन्तु जिजग थी मित्र वाले रिष्टे में, मित्रदा के बारे में उसके बड़े पक के असूल थे, उसका कहना था कि मित्र के घर खाने को तब ही जाईए, जब अपने घर पर उसकी दावत करने के सामर्थ हो वो सोचता था कि मित्र के आगे हाथ पहलाने से स्वावी मान को चोड़ पहुँचेगी उसका कहना था कि विपत पड़े पे दौर मित्र के न जाईए अंत में कैसे सुदावा ने पहला कदम दौर का की और उठाया और उसके मांगे बिना श्री कृष्ण ने उसके लिए क्या किया दोस्ती को कैसे निभाया ये बड़ा ही मार्मिक परसंग है जिसे हम आज से आप के सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं हमें आशा है कि हमारी तुटियों को ध्यान में न रखते हुए हमारे दर्शक इस प्रसंग का आनंद लेंगे जैश्री कृष्ण हमारे ट्रसंग कоляक हमारे चल्रस हमारे प्रसंग हमारे लेस working हमारे लेसे में डिया कर दो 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 कर प्रुम्ट प्रुम्ट तुम्ट प्रभु मैं क्या बात है आज तुम्हारे मुखमंडल पर तनिक वेदन कभाव चलक राया है ऐसे क्या बात हो के देवी यही बात मैं आपसे पूछने आये हूं प्रभु कि आपकी मुखमंडल पर वावुकता की एक ऐसी चलक देख रही हूं जो मैने पहले कभी नह आज एक गहरी वेदना के सुरकूंज रहे हैं। ऐसी क्या बात हो गई है प्रभू। कहीं कोई परमभक्त अत्यांत दुखी तो नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं कि आपका कोई भक्त संसार की माया से पीडित हो। और उसकी विवश्टा देखकर आपकी मुरली के मधूर स्वर्भी प्याकुल हो गए हैं। एक तुम ही तो हो जो मेरे आंतर मन को देख सकती हो। इसलिए तुमसे मेरा कुछ भी छुपाने रहता। तुम्हारा अनमान सही है देवी। इस संसार की माया ने मेरे एक भक्त को दुख की जंजीरों में इस प्रकार चकड़ लिया है। जैसे कोई विशाल नाग एक कमसोर मनुष को अपनी पकड़ में चकड़ लेता है। उसकी हड्डियों को तोड़ने की कोशिश करता है। कर वही हाल हो रहा है मेरे उस भक्त का अर मेरी वीवश्टा है कि मैं उसका दुख दूर नहीं कर सकता। एसा कौन सा भक्त है। जिसका दुख आप देख सकते हैं। दूर नहीं कर सकते है। कौन है वो ? सुधामा सुधामा पहली नाम नहीं सुना वह नया भक्त है बहुत पुराना कई जन्मों से मेरा परम भक्त है और इस जन्म में तो मेरे बच्पन का सखा भी है अब पहली आना बुचाये प्रभू बताईये ना कौन है वो कहां रहता है वो देखो अपनी जोपडी में बैठा हुआ है जब सारा संसार सो रहा है तो वो अपनी जोपडी के कोने में बैठा मेरा नाम इस्परंड कर रहा है स्री कृष्णा, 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 स्री कृष्णा Shri Krishna, Shri Krishna, Shri Krishna इसे क्या दुख है प्रभू? इसे दलिद्धा का रोग है इसका दुख है गरीभी गरीभी? हाँ, गरीभी Shri Krishna, Shri Krishna, Shri Krishna, Shri Krishna, Shri Krishna, Shri Krishna Shri Krishna, Shri Krishna, Shri Krishna Shri Krishna sri krishna sri krishna sri krishna sri Krishna कि अवस्ता प्रिष्ना जो लुट जो लुटू है स्री कृिस्ना स्री कृिस्ना स्री कृिस्ना हुआ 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 है ओण भुआ हुआ हाई स्री खिն्हा भाण स्री खृस्टा स्री कृष्टा क्वाल पानी पिकर इसंतोश कर लिया स्री ख्रिंहा संसार का सबसे बड़ा दुख है खरीबी खरीबी वो दुख है जिसकी चोट बड़े से बड़े फीर को घुटने टेकनी पर विवश कर देती है खरीबी बड़े से बड़े ग्यानी का और बड़े से बड़े धर्मात्माओं का धीरज और धर्म चकना चूर कर देती है और उन्हें धर्म के मार्क से हटा कर अधर्म के मार्क पर चलने पर विवश कर देती है मेरा ये भाक्त गरीबी की उसी चरम सीमा तक पहुच गया है जहां पर बड़े से बड़े वीर और धीर पुरश अपने घुटने देख देते हैं तो गरीबी करोग है इसे हाँ, गरीबी करता है झाल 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 क्यूं कर रही हो तुम जो हो रहा है विधी के विधान का नुसार हो रहा है यह सब हमारे पूर्व जन्मों की कर्मों का भोग है और सुंधरे अपने कर्मों का फल हमें ही झेलना पड़ता है इसमें भगवान के नय नय की बाते कहा से आ गई क्या इसकार्थ यह है कि हम सभी पूर्व जन्मों में पापी थे जो आज भोके प्यासे रहकर अपना पाप पालन करें श्री कृष्णा स्री कृष्णा परन्तो हमारे पूर जन्मों का दंड हमारे बच्चों को क्यों दिया जाता है यह भी कभी पूछा है आपने अपने श्री कृष्णा से Shri Krishna Shri Krishna यदि आपने मैंने हमारे बच्चों ने सब पूर जन्मों में पाप किये हैं तो आपने Shri Krishna से कहिए उनसे कहिए कि मैं आप सब के पापों का फल भोगने को तयार हूं मुझे चाहे मुझे चाहे जितना भी दुख दे ले परन्तु आपको और मेरे बच्चों को दो जून का भोजन देते रहें वह सुंधर है इस संसार का ऐसा विधान है के रातरी के बाद दिन अवश्या आता है इसलिए दुख के बाद सुख के दिन अवश्या आएंगे ऐसा विश्वास रखो ऐसा विश्वास रखो तुम हाँ मुझे विश्वास है मुझे विश्वास है कि सुख के दिन अवश्या आएंगे परन्तु हमारे जीते जी नहीं आएंगे शायद अपने कृष्णे से कहिए कि मरने से पहले मुझे सुख का एक दिन एक दिन तो दिखा दे अपने प्रभों से इतना तो कह दो उन्हें कहने की क्या वश्यक्ता है वो स्वयम भी तो सब कुछ देख रहे होंगे उन पर विश्वास रखो और उनकी मज़ी पर सब कुछ छोड़ दो श्री कृष्णा श्री कृष्णा श्री कृष्णा श्री कृष्णा श्री कृष्णा तो देवी, अब आपके सुदामा के बारे में क्या राय है? प्रभू, आपका सुदामा महान है. हाँ, देवी, वो संसार का एक श्रेष्ट और महान व्यक्ति है. वो एक योगी है. संसार के सारे बंधन तोड़ कर, वो सन्यासी भी हो सकता है. परन्तु, जिससे उसने विवाह किया है, उस पत्नी और बच्चों की जिम्मिदारी छोड़कर, वो मोक्ष भी नहीं पाना चाहता. मन से वैरागी होकर भी, वो घर ग्रैस्ती का अपना कर्तब भी निभा रहा है. उसके चारों और असंतोश ही असंतोश है. भेर भी, सुदामा विजलित नहीं होता. वो इस्थित प्रग्य योगी है, देवी. ये ऐसी स्थिती है, जो देवताओं को भी प्राप्त नहीं होती है. प्रभू, प्रिथ्वी लोग तो मोह का माया जाल है. हाँ. सुदामा को इस माया जाल का मोह नहीं हुआ? देवी, सुदामा निर्मोही है. किसी भी मोह का, उसे मोह होगा कैसे? फिर भी, वो देखो, उसके लिए एक नया मोह जाल पाल्की में बैठकर आ रहा है. ओम भवाति भिक्षाम देः. रुको, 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 पाल्की रुको. सुदामा, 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 सुदामा! आँ. आँ, आँ. आरे, चक्रदर, तुम, हाँ, हाँ मैं, मैं चक्रदर, तुम्हारा मित्र है, हाँ, चक्रदर, तुम्हें पालकी में देखकर, संतोश हुआ मित्र, और तुम्हें, तुम्हें जोली पहला कर, भिक्षा मांगते हुए देखकर, मुझे संतोश नहीं हुआ मित्र, चक्रदर, मैं कोई, अनुचित कारे तो नहीं कर रहा हूँ, ब्राम्मण, पुजा पाठ करके, यह जुमान जो द्रक्षणा देखा, वो लेना ब्राम्मण का धर है, चक्रदर, पांच घरों में जाकर, भिक्षा मांगता हूँ, और यह उचित है, अगर छटे घर में जाकर, भिक्षा मांगता, तो अधर्म होता, और यह तो मैं करता ही नहीं हूँ, चक्रदर, पहले तुम भी मेरी तरह, मेरे साथ पांच घरों में जाकर, भिक्षा करते थे परन्तु अब मैं तुम्हारी तरह भिक्षा नहीं मांगता सुधामा तुम खोदी देख लो तुम में और मुझ में कितना अंतर है आज मुझे पालकी का सम्मान प्राप्त है और तुम आज भी पांच घरों के सामने जोली फैलाकर ओम भवति भिक्षाम देही मंत्र का जाप करते हो ब्राम्मन का यही धर्म है चिक्वधर धर्म अधर्म की बातें करते रहोगी तो कुछ भी नहीं पासकोगी मेरी और देखो मैं सिर्फ राजा के तरबार में हाथ फैलाता हूँ आज मैं और मेरा परिवार सुखी है तुम भी मेरी बात मान लो दरबार में हाजिर हो जाओ और राजा के गुणों का वर्णन करो और सोने की मोहरों की दक्षिना प्राप्त करो श्री किष्णा श्री किष्णा और तुम्हारा प्रारब्ध बदलने का चमतकार यह सोने की मोहरें ही कर सकती हैं जैसे तुम्हारा प्रारब्ध सोने की मोहरोंने बदला है तुम ठीक कहते हूँ ठीक कहते हूँ नहीं नहीं चक्रदर सोने की महरों से तुम्हारा प्रारब्ध नहीं, तुम निश्चित ही बदल गए हो, तुम्हारी बातों से ऐसा लगता है, कि तुम्हारी बुद्धी ब्रस्ट हो गई है, हमारे गरंथ कहते हैं, कि राजा इश्वर का अंश होता है, परंदु इश्वर नहीं होता, इसलिए इ करो इश्वर की भक्ति करो लोगों को भक्ति योग का मार्त दिखाना ही राम्मर का धर्म है राजा के सामने सोने की महरों के लालच में हाथ पहलाना राम्मर का धर्म नहीं है चक्रधर सोधामा भावना के सपने मत देखो कुछ सांसारिक ज्यान की बातें करो सांसारिक ज्यान की बातें मैं ज्यान की ही बातें कर रहा हूं चक्रधर शास्त्र कहता है कि ब्राम्मन ब्रह्म जानता है इसलिए उसे ब्रह्मन कहते हैं और वो ब्रह्मन जानता है इसलिए किसी भी राजा के दर्बार में ब्राम्मन का स्थान गुरू के पतपर होता है वो राजा की जूटी प्रशंसा करने वाला भाठ नहीं होता है राजा को शिक्षा देना ही ब्राम्मन का धर्म है यदि राजा की प्रशंसा करने के लिए ब्राम्मर राजा के पास जो गुण नहीं है उनका गान करने लगे तो ब्राम्मा तो उसका नश्ट हो जाता है तुम्हारी बुद्धी भरष्ट हो गई है सुदामा कलाजित इसलिए तुम इस प्रकार की बातें कर रहे हो हाँ अगर तुम्हारे प्रारव्द में मृत्यू तक फिक्षा मांगते हुए जीना लिखा है तो कोई कुछ नहीं कर सकता है कुछ नहीं कर सकता है चलो कुछ नहीं कर सकता है कुछ कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ कुष्णा, कुष्णा, कुष्णा तॅधियंवस्तु गो भेन्ञ, तुब्यम्र समर्पे, ग्रिहानसमकौ भूत्वा ग्णान संको वुट्वा प्रसीद पर्मेश्वरा प्रसीद पर्मेश्वरा जै श्री कृष्न, श्री कृष्न, श्री कृष्न अरे देनु को कैसे भूल गया है? मैं देनु को उसका हिस्सा देकर आता हूं असल में बहुत जोर की भूक लगी थी इसलिए तुम्हें भूल गया माता मुझे शमा कर देना मुझे छोल कर देना शीकेस जीकेस Shri Krishna, Shri Krishna, Shri Krishna Shri Krishna, Shri Krishna अब भोजन शरू करो सर्वे भवन्तु सुखिनहा, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्राणी पश्यन्तु, सर्वे भद्राणी पश्यन्तु, मा कष्चित, दुख भाग भवेत, मा कष्चित, दुख भाग भवेत, जये श्री कृष्ण, शुरू करो, वसुंधरे, तुम भी हमारे साथ भूजन करो, आँ मा, तुम भी हमारे साथ भूजन करो, ना, हाँ, मैं खाती हूँ, तुम लोग भोजन प्रारंब करो माता जी माता जी बहुत दिनों से भूका हूं भोजन देंगे तो भगवान आपका भला करेगा झाल करेंगे हैं करेंगे आपका बला करे भगवान आपका बला करे करेंस करेंस ले करेंस भी ए भी out झाल झाल कि वहादनों कि प्रॉस्ञेस परणी हुआ है स्रीक्रीनदी realise स्रीम क्रिस्ट, स्रीम क्रिस्ट क्रिस्ट की क्रिस्ट अजय के अजय को थे खुआ है मेरा पेट भर गया पेट भर गया? हाँ कि बोजन करने से पहले ही कि असली बात क्या है प्रभु कि जब मेरा भाक्त बोजन नहीं कर सका तो मैं कैसे भोजन कर सकता हूँ किस ने भोजन नहीं किया बास्तियू सुदामा ने यह सुदामा कौन है और उन्होंने भोजन क्यों नहीं किया सुदामा सुदामा एक गरीब ग्राममाड है उसे और उसके परिवार को संपून भोजन हर दिन नहीं मिलता है फिर भी सुदामा धर्म के मार्ट से विजलित नहीं होता ग्रेहस्त प्राणी का धर्म है कि भोजन के पहले ही भोजन का एक हिस्सा अपने पश्वों को और एक हिस्सा भोजन के समय कोई अतिती आया हो तो उसे खिलाना चाहिए आज सुदामा ने यही किया और आतिती को देने के पाद स्वयम सुदामा के लिए कुछ भी पचा रही यह होता है धर्म पालन ऐसा लगता है यह भक्त आपको बहुत प्रिय है हाँ देवी क्यों देवी वास्तों में धर्म पालन का मार्ग बहुत कठोर है इस मार्ग का अनुसराण करने वाले महान होते हैं क्योंकि वो अपने धर्म से कभी विचलित नहीं होते वो कभी भी अधर्म की उंगली पकड़ कर धर्म का मार्ग छोड़ नहीं देते सुदामा महान है सत्यभामा सुदामा जैसे भाक्त अपनी भाक्ती से और धर्म पालन की वजह से भाक्त का पद इतना उंचा कर देते हैं कि कभी-कभी तो भग्त और भाग्वान में कोई अंतर ही नहीं रह जाता इसी कारण सुदामा मुझे बहुत प्रिय है क्या अरजुन से भी अधिक आपको सुदामा प्रिय है मुझे अरजुन और सुदामा प्रिय है देवी दोनों अपनी जगा श्रेष्ठ हैं, दोनों अपना करता विपालन मन से करते हैं, और सुदामा तो मेरा गुरु बंद भी है, हम दोनों ने बचपन में सांधीपिनी मुनी के आश्रम में साथ साथ अध्यन किया है, इस कारण सुदामा मेरा मित्र भी है, फिर आपका मित्र कभ आप से मिलने द्वार का क्यों नहीं आया? सत्यभामी, सुदामा एक गरीब ब्रह्मर्ण था और मैं एक राजकुमार परन्तों सांदीपनी मुनी के आश्रम में राजा हो या रंक सभी का एक ही स्थान था मैं राजपुत्र हूँ और सुदामा गरी ब्राह्मन का पुत्र फिर भी हम दोनों में कोई अंतर नहीं था मेरे मन में तो अब भी नहीं है द्वारकदीश जब आपके मन में कोई दुविधा नहीं है तो उनके मन में दुविधा क्यों है? फिर सुदामा आपको मिलने क्यों नहीं आते हैं उसकी दुविधा ये है कि उसने मेरे साथ दो रिष्टे बना रखे हैं एक भक्त का एक मित्र का भत के तौर पर तो उसे कोई दुविधा नहीं है परन्तु मित्र के तौर पर उसका अहम जाकरत हो जाता है वो एक ही कवित पढ़ता रहता है कि विपत्ति पढ़े पर द्वार मित्र के न जाईए विपत्ति पढ़े पर द्वार मित्र के न जाईए परन्तु क्या सुदामा मित्रता का धर्म जानते ही नहीं नहीं सत्यभा में सुदामा सब धर्म जानता है परन्तु परिस्तिति के कारण सुदामा दुविधा में भस किया है एक ओर वो मित्र से कुछ मांगना नहीं चाहता दूसरी ओर अपने परिवार का पालन भी करना है वो भी तो उसका धर्म है उसे इसी बात का दुख है कि वो परिवार का पालन पोशन ठीक तरह से करने में असफल हो रहा है फिर भी वो आपके पास क्यों नहीं आते इसलिए कि उसके मन में शंका है कि क्रिश्न जो उसका बाल सखा है अब दुखारी का धीश हो जाने के बाद करीब सुदामा को पहचाने का की नहीं क्रिश्ना रेख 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 झाल झाल किष्णा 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 किष्ण सच्छी दानंदर उपाया विश्व पर्क्या धिये तवे तापच्य यह नौशाया श्री कृष्णाया दृष्णाया वयं बह्याना हा सच्छी क्रिष्णा को बिंद़ दे मुराने ए नाती नारा वेण वासुदे सुर्पै। अरे आडे किष्णा आड़िक क्यारे किष्णा, आडे किष्णा, हरे, हरे माता जी माता जी बहुत दिनों से भूका हूं भोजन देंगे तो भगवान आपका भला करेगा हम दोनों ने बच्पन में सांधीपनी मुनी के आश्रम में साथ साथ अध्यम किया है इस कारण सुदामा मेरे मित्र भी है परन्तु क्या सुदामा मित्रता का धर्म जानते ही नहीं नहीं सित्भा में सुदामा सब धर्म जानता है परन्तु परिस्थिते के कारण सुदामा दुविधा में भस गया है एक और वो मित्र से कुछ मांगना नहीं चाहता दूसरी और अपने परिवार का पालन भी करना है वो भी तो उसका धर्म है उसे इसी बात का दुख है कि वो परिवार का पालन पोशन ठीक तरह से करने में असफल हो रहा है भी भी वो आपके पास क्यों नहीं आते इसलिए कि उसके मन में शंका है कि कृष्ण जो उसका बाल सखा है अब दौरी का धीश हो जाने के बाद करीब सुदामा को पहचाने का की दहीं प्रभू आप तो अंतरियामी है सब कुछ जानते हुए भी आप किवल दूर से दर्शक की भूमी का निपा रहे है क्या सुदामा की भक्ती में कुछ कमिया है नहीं जामंती सुदामा पर संधेय करना इसका आर्थ है अपने आप पर संधेय करना फिर आप सुदामा पर कृपा क्यों नहीं करते तुम महीं जानती एक बाद गुरू आश्रम में जब मैंने उससे कहा था कि सुदामा तुम मेरे सच्चे मित्र हो तो सुदामा ने जानते हुए क्या कहा था क्या कहा था सुदामा ने कहा था वो मेरे सच्चा मित्र नहीं है मुझे उसको मित्र मानना गलत है ऐसा क्यों कहा था उन्होंने उसने कहा कि मित्र उसे कहते हैं कि जो संकट में बुरे काल में अपने मित्र की साहिता कर सकता है ए कृष्ण तुम तु मेरे साहता कर सकोगे पर उन्तु मैं तो एक गरेब प्रामण हूँ कृष्ण यदि तुम पर कभे संकट आ गया तो मैं तुमारे क्या साहता कर सकूँगा इसलिए मुझे अपना मित्र ना बनाओ वाह सुदामा जैसे आपके मित्र को देखनी की उत्सुकता अब मेरे मन में भी जाकरत हुई है सत्यभामे घर ग्रहस्ती की चिंता में फसे हुए प्राणी भाक्तियोग की साधना नहीं कर सकते सुदामा इस दुनिया का एक उत्तम उधारन है सुदामा यदि पूर रूप में भाक्तियोग की साधना करता है तब वो अपने बच्चों और पत्नी पर अन्याय करता है और जब वो घर ग्रहस्ती पर ध्यान देना चाहता है तब भाक्तियोग की साधना नहीं कर पाता यहीं उसके समस्या है तो फिर इसमस्या का हल कब होगा जब सुदामा मुझसे मिलने आएगा और वो मिलने कब आएगा शीक्री पिताजी पाल के आगई प्रानाम भावी जी देवर जी आप आएए आएए आए मित्र आएए ना बैठिए आपने तो मुझे चौंका ही दिया आप पाल की से कैसे राजा ने मेरा सम्मान किया है भावी जी दर्भार में मेरा महत्वपूर्ण स्थान है और काम क्या? केवल राजा के सामने अपनी विद्वत्ता का प्रदर्शन करना विद्वत्ता का नहीं बलके राजा की चापल उसी का प्रदर्शन करना अपनी कवित्या में राजा के उन गुरों का गान करना जो राजा में है ही नहीं ये काम एक चारण और भाट के होते हैं एक प्रामर के नहीं सुन लिया सुन लिया आपने भावी जी सुदामा की इसी विचार धाला की वज़ा से इस घर की ऐसी हालत है भावी जी सुदामा मुझसे कई गुना ज्यादा विद्वान है फिर भी फिर भी आपके बच्चों को भर पेट खाना नहीं मिल सकता आजकल पूजा पाट से कोई लाब नहीं होता इससे अच्छा है कि सुदामा राजा के दर्बार में जाए और मेरी तरह ही राजा के गुनों का गान करे मैंने सुदामा को कहा था परंतु मेरी तो मानता नहीं इसलिए आपके पास आया हूँ अब आप ही से समझाईए भबी जी एक बार केवल एक बार यदि राजा के कृपा हो गई तो आपके भाग्य के जो दर्वाजे बंध हैं शीगर ही खुल जाएंगे और जिस गरीबी ने आपके घर में आश्रे लिया है वो गरीबी राजा के केवल एक इशारे से इस घर का त्याग कर देगी और फिर मेरी तरह ही सुधामा भी जब पालकी से जाएगा तब सबसे अधिक आनंद आपको ही होगा भाबी जी इसे समझाईए इसे समझाईए भाबी जी अवश्य समझाऊंगी आप निश्चिंत रहिए मैं आपको वच्ण देती हूँ मेरे पती कलाब के साथ राजा के पास अवश्य जाएंगे तो बस समझ लो भाबी सब ठीक हो जाएगा प्राणाम भाबी जी प्राणाम प्राणाम अब ये श्री क्रिष्न का चाप दो दिन के लिए बंद करो और वो कविता राजा को सुना कर आईए यहीं है जेवा का सदुप्योग नहीं वसुन्धारा तुम जो कह रही हो वो जेवा का दुरुप्योग है देखो ब्राम्मर का स्थान गुरु का स्थान होता है उसका धर्म है मान हो जाती को शुक्छा देना उसका धर्म है नाजा को देश देना उसे सनमार दिखाना राजा के सामने धन के लालत से गड़गड़ाना ब्रामन धर्म के विरुत है आपने ब्रामन धर्म का विवेचन तो कर दिया पर तु क्या आप एक पती और पिता के धर्म का भी विवेचन करेंगे पती का धर्म है इस तरी की रक्षा करना ओसका दुख बांटना उसको सुखी रखना और पता का धर्म है बच्चों का लालन पालन करना उन्हें सुस्त रखना शुक्षा दिलाना और उनको अच्छा मानों बनाना क्या आप एक पती और पिता होने के नाते अपनी धर्म का पालंग करने में सफल रही हैं? मुझे एक्षमा कीजिये स्वामी, मैं आपका अपमान करना नहीं चाहती हूँ परन्तु मैं अपने बच्चों के मुर्जाय पुष्पो के समान चेहरे नहीं देख सकती हूँ श्री कृष्णी, श्री कृष्णी स्वामी, ये दीब देखा आपने इसे जलने के लिए तेल की आवशक्ता होती है ठीक उसी प्रकार हमारे बच्चों को बड़े होने के लिए अन्मे की आवशक्ता है स्वामी तेल समात हो जाने पर दीब पूझ जाता है स्वामी कहीं ऐसे नहों की अन्धिक कहने के आवशक्ता नहीं मैं चक्रधर के साथ राचा की पास आवश्य जाओंगा आवशड़ कि जाओंगार와 ओसे पास आवशक्ता आवशब पूचिक कह वशड़ा श्रीकिशन, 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 श्रीकिशन क्यों रुप गय सुधामा, जल्दी जल्दी पाउँ टाओ यदी हमें देर हो गई और राजा नाराज हो गया, तो हमारा काम नहीं होगा देखो सुदामा, ये तुम्हारे ये सुनायरा अफसर है तुम अपनी काव्यकला से राजा को खुश कर देना खुश, सम्किए? मुझे तु ऐसा लग रहा है, कि तुम मेरी आत्मा की भली चड़ाने मुझे ले जा रहे हो जब सोने की मोहरों की थैली भेट में मिलेगी, तब तुम ऐसी बातें नहीं करोगे तब तो कहोगे, ये सोने की मोहरे ही तुवारी आत्मा है अब जब इश्वास हो गया है कि तुमने अपनी आत्मा को प्राजा के पास गिर्वी रखा है बंद करो अपना प्रवचन है बालाई का जमाना ही ने रहा जिसकी भाले करने जाओ वही गालियां बकता है और चलो चलो आउ अढ करो आरे आउ य पास यजिए है आउ जाँ आउ जाँ आउ आउ नुट करो आउजमा जाँ जाँ आउ जाउ जाँ जलो जलो तो सुदामा जलो तक स chassis लोलनेन tarde अहा explores अच्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ट अच्छे सहे लोाव झाल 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 कुछ बोलने के आवश्यक्ता रही है जो कुछ हो रहा है वो हमारी भलाई के लिए ही हो रहा है एसी बिहोशी में राजा कदाचित एक की जगा दो दो थैलियां दे सकता है प्राणाम राजिश्वर प्राणाम कौन? मैं चक्रधर हूँ राजिश्वर चक्रधर अच्छा चक्रधर तुम मुझे दो दो दिखाई दे रहे हो राजिश्वर जो दूसरा चक्रधर आपको दिखाई दे रहा है वो है मेरा मित्र सुधामा सुधामा? राजिश्वर, सुधामा बहत विद्वान ब्राह्मन है राजिश्वर विद्वान ब्राह्मन? सुनकर मन पसंद हुआ चक्रधर क्या तुम्हारे मित्र ने भी हमारी प्रशंसा में कोई कविता लिखी है? नई जी लिखी है बहुत अच्छी कविता लिखी है राजिश्वर बहुत अच्छी और तुमने चक्रधर? जी हाँ हाँ मैंने भी लिखी है सुनाओ चक्रधर सुनाओ आज कोई ऐसी कविता सुनाओ जिसमें सुरा सुन्दरी और हमारी तीनों की प्रशंसा का संगम हो जी जलो जलो सुनाओ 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 हाँ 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 मैं महाराज तुम प्रेम वीर तुम बान वीर तुम सुन्धर ताग के पुजारी वासो के दाश हम किसम किसे प्रभु शौबा कहे तुम्हारे जय जय महाराज महाराजाऑ गिराज जय महाराज जय महाराज mondo award जादू है तुम्हारे हाथों में चहूं और तुम्हारी ख्याती है मतिरा को हाथ लगा दो तो मतिरा अमरित बन जाती है तुम इंड्रों से भी इंड्र पड़े ये इंड्र सभावत लाती है जिस नारी पे तुम हाथ रखो इंड्रानी वही कहाती है रत केल निकुन संदर ये पार की काम गेव अवतारी दासों के दास हम किस मुक से रभ शोभा कहे तुम्हारी जै जै महाराज महाराज अधिराज जै महाराज महाराज अधिराज देवों के लिए होंगे कुबेर अपने तो देव कुबेर तुमी भगवान के चर्णों से हट कर अब दिष्ट इनी चर्णों पे तुमी अपनी बिर्दावन के हमसे दो दोल जो तुम सुन लेते हो कभी अंग उची कभी कंत हार पन में उतार दे देते हो हे नरक बेर मत करो देर तुम गाता हम है भी फारी यादों के दास हम किस मुक्ते प्रभु शोभा कहें तुम्हारी जय जय महराज महराजा धिराज वाव वाव जय चक्र Us वाव चक्रधर तुम्हारी कविता से हम प्रभावित हुए हैं तुम्हारे जैसे विद्वान ब्राम्मन हमारी राज्य के भूशन है भूशन यह लो तुम्हारा ये मित्र क्या नाम बताया था तुम्ने जी सुदामा सुदामा उससे कहो क्या लिखा है हमें सुना है तुम्हारा जी सुदामा इस तो यूशन अबबबबब उटना जिचल गाना अई अजयाँ अरे गाना अरे का ? अरे का ? अजयाँ, गाना का, गाना का नहीं चट्रदर, मुझसे नाटक नहीं होगा मोर्डे को गए ओ नहीं माने बंदी गाल में डाल देंगे हमधिनタ का दूनों को ऑड़र ले जा अरे जल्दी गाना क्या हुआ तो Halanor मेत्र को कुछ नहीं कुछ नहीं महाराज कुछ नहीं अपनी कविता याद कर रहा है इतनी जल्दी भूल गया भूल नहीं गया महाराज भूल नहीं गया आप नहीं जानते महाराज आप जैसे प्रताफी राजा के सामने खड़े होकर कुछ बलने के लिए कितनी हिम्मत चाहिए कितनी हिम्मत बड़े बीरों के होश उड़ जाते हैं महाराज आप यह तो ठीक है अच्छा इसे थोड़ी मदिरा पिला दो अभी होश आ जाएगा नहीं नहीं आपके सुन्दर रूप के तेज को देखकर इसकी आखे चौनिया गई है माराज वो तो होगा ही चक्रधर हमारा तेज कौन सेन कर सकता है क्यों मैंनवती महाराज धरती तो क्या स्वर्प की देवता भी आपका तेज सहन नहीं कर सकते अच्छा चक्रधर इससे को कि यदि हमारे रूप का तेज सहन नहीं होता तो अपनी आंके बंद करके हमें कविता सुनाएं अब तेर मत करो हम आज्या देने के बाद तुटिक्षा करने के आदी नहीं अरे सुनाओ सुदामा सुनाओ मरू आएगा हमें साथ में सुना, सुनादी बाबा, सुनादी अरे सुनाओ, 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 सु वही सुना दे, इस हमस्था में उसको क्या समझ में आएगा सुनाओ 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 मान गुमान सुन राजा अब त्याग दे जूठा मान गुमान दो दिन के सब ठाठ हैं दो दिन की ये शान भजले हरी हरी सुन राजा भजले हरी हरी कल राजा कोई और था कल होगा कोई और किसी एक केशीश पर सदा रहे ना मौर भजले हरी हरी ओ मूगत भजले हरी हरी राजा राणा चत्रपती हाथिन के असबार मरन सब को एक दिन अपनी अपनी बार भजले हरी हरी ओ भजले हरी हरी तुन राजा भजले हरी हरी दाम बिना निर्धन दुखी प्रिश्ना वश धनवान कहूं न सुक संसाड में सब जग देखा चान भजले हरी हरी ओ भजले हरी हरी सर्वनाश के मूल है ये सब भोग विलास सर्वनाश के मूल है ये सब भोग विलास ठारे पानी से बुझे कब अमरित की प्यास भजले हरी हरी ओ भजले हरी हरी ओ भजले हरी हरी ओ पगले भजले हरी हरी कोई तेरे पाप का भागन बातन हार कोई तेरे पाप का भागन बातन हार पच्ताएगा मौत जब आएगी तेरे बार भजले हरी हरी ओ भजले हरी हरी कोई मूरक भजले हरी ओ पच्ताएगा मौत जब आएगी तेरे बार बंद करो ये मकवास कोई है ये मुरक हमें मृत्यू का द्वार दिखाने आया है इसे ही मृत्यू के दार तक ले जाओ और महल की छट से नीचे फेग दो जो आग्या माराज नहीं महाराज इसे शमा कर दीजे इसे शमा कर दीजे महाराज इस बेचारे को शमा कर दीजे ये तो महामूरक है दरसल ये पागल हो गया है गरीबी ने गरीबी ने इसे पागल कर दिया है ये अपने होच में नहीं है महाराज तो एक पागल को हमारे सामने क्यों ले आए महाराज इसकी गरीबी पर मुझे तरस आ गया था पिछले तीन दिन से इसके बच्चे और इसकी पत्नी ने भोजन नहीं किया महाराज मैंने सुचा आप तो गरीब नवाज है आपकी क्रिपाद्रिष्टी अगर इस पर पड़ गई तो ये नियाल हो जाएगा महाराज लेकिन ये मैं क्या जानता था कि आज आज फिर इस पर पागल पन का दोरा पड़ जाएगा ये मर गया महाराज तो इसके साथ इसके बच्चे और इसकी पत्नी भी मर जाएगी और इससे आपका अप्याश होगा महाराज आपका अप्याश क्या कहते हो अप्याश होगा प्रजा हमें बुरा कहेगी ये प्रजा की क्या मजाल जो आपको बुरा कहे महाराज जानते हैं आप कि प्रजा आपके बारे में क्या कहती है क्या कहती है प्रजा तो कहती है कि आप भगवान जी से भी अधिक दयावान है भगवान भी जिनको ख्षमा नहीं करते हैं आप आप तो उनको भी ख्षमा कर देते हैं महाराज हम भगवान से भी अधिक दयावान हैं हम भगवान से भी अधिक दयावान हैं वाँ चक्रधर वाँ हम भगवान से भी अधिक दयावान हैं हम सब को ख्षमा कर देते हैं ख्षमा कर दो ख्षमा कर दो इसे इसे चट से फेको नहीं, केवल धक के मार कर निकाल दो जे जाओ चक्रधर, हम बहुत पसंद है, तुमने हमें भगवान से भी अधिक दयावान बना दिया लो महाराज की जय हो महाराज की जय हो जा चला जा, तेरे भाग जचे जो तुझे राजा जी ने जीवी छोड़ दिया जा जाओ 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 मैं मैं संजी नहीं प्रभू यह उसकी अंतिम परीक्षा थी दुख की चरम सीमा पार करने के पश्चा थी प्राणी सुख की सीमा में पहला कदम रगता है तो इसका अर्थे सुदामा की दुख के दिन सुमाप्त हो गए सुख की दिन आगे सुख की दिन आने गए आने वाले हैं देवी जैसे राथ समाप्त होने पर प्राता काल का प्रकाश धीरे धीरे बढ़ता है उसी प्रकार जब प्राणी के पुन्य कर्मों का उधै होता है तो धीरे धीरे जीवन में सुख का प्रकाश आने लगता है उसके लिए मनुष्ट की मती और उसकी बुद्धी में भी बदलावाना आवश्यक है अब देखो वही होने वाला है सुदामर के साथ अग्ष्री किस्टना श्री किस्टना श्री किस्टना श्री किस्टना श्री कृष्टना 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 श्री कृष्णा, श्री कृष्णा, श्री कृष्णा, श्री कृष्णा मुझे एक्षमा कर दो यह सब मेरा ही दोश है ना मैं आपको वहाँ जाने पर विवश्च करती नहीं आप इस प्रकार गायल होते हैं है विधाता हमने तेरा क्या बिगाड़ा है वो तू हमें इतने दुख दे रहा है नहीं बसंधर है इसमें विधाता का कोई दोश नहीं यह तो अपने पूर्व जन्म के कर्मों का फल है इसलिए विधाता को क्यों पुकारती हो तो फिर किसे पुकारूं आपके मित्र श्री कृष्ण को उनको भी पुकारने से क्या लाब देखो वसंधरे एक बात समझ लो किस अंसार में हर प्राधी को अपने पूर्व जन्म के कर्मों कर्मों का फल कि जहें दुख हो यह सुख कि सुए भी भोग ना पड़ता है इस जीवन का अंतिम दे है मौक्ष अंति जब तक उसके कर्मों के फल का भोग अभी बाकी है तब तक कोई भी चीव मौक्ष प्राप नहीं कर सकता मौक्ष मौक्ष की चिंता आपको होगी मुझे मौक्ष मौक्ष कुछ नहीं चाहिए मौक्ष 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 की जगा अपने बच्चों और पती के लिए थोड़ेसे अन्न की अधिक आवश्चिकता है आप तो परम ज्यानी है परम तो आपको एक ऐसी स्त्रीक एहरदी की वेदना का ज्यान नहीं हो सकता जिसके आंखों के सामने उसके बच्चे भूके पेट सिसक सिसक कर सो करे हो जिसका पती अपने भीवी बच्चों के लिए कुछ धन कमाने गया था परम तू एक निर्दई राजा के हाथों गाउ लेकर आ गया है एसी मा और एसी पत्नी के रदे की पीड़ा का ज्यान आपके किसी शास्त्र में नहीं लिखा होगा यह समझने के लिए आपको वो शास्त्र छोड़कर जीवन शास्त्र पढ़ना होगा जीवन शास्त्र पढ़िये नाथ और जो मैं कहती हूं उस पर विश्वास कीजिए मुझसे अब और सहा नहीं जाता नहीं सहा जाता क्रिष्णा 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 कुछना किष्ना किष्ना है किष्ना है हरे, हरे सची दानल रूपाया विश्ट पर क्या दिये तवे तापत्रय विनाशाय जी क्रिष्णाय वयं महा जी क्रिष्ण को बिंद दे मुरारे एनात नारा इन वासुदे जी क्रिष्णाय विश्ब मुरा इना kier जी क्रिष्णाय वब ही मुरा सुन राजा अब त्याग ते जूठा मान गुमान सुन राजा अब त्याग ते जूठा मान गुमान दो दिन के सब ठाट हैं दो दिन की ये शान वजले हरी हरी ओ वजले हरी हरी सर्वनाश के मूल हैं ये सब भोग विलास सर्वनाश के मूल हैं ये सब भोग विलास खारे पानी से बुझे तब अमरित की प्यास भजले हरी हरी ओ भजले हरी हरी ओ पगले हरी हरी कोई तेरे पाप का भागनबातन आर पच्चताएगा मौत जब आएगी तेरे गार भजले हरी हरी ओ भजले हरी हरी ओ मूरक भजले हरी हरी पच्चताएगा मात जब आएगी तिरे बार भजले हम गुरुए मापास वोई है ये मूरक हमें मृत्यू का द्वार दिखाने आया है इसे हे मृत्यू के दार तक ले जाओ और महल की छट से लीचे भेग दो जाओ जाओ तेरे फाद के अच्छे तो तुझे राजा जी ने जीवी छोड़ दिया जाओ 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 Shri Krishna Shri Krishna Shri Krishna Shri Krishna मुझे एक्षमा कर दो Shri Krishna यह सब मेरा हिदोश है ना मैं आपको वहाँ जाने पर विवश्च करती नहीं आप इस प्रकार गायल होते है विधाता हमने तेरा क्या बिगाड़ा है तो तू हमें इतने दुख दे रहा है नहीं वा सुन्धर है इसमें विधाता का कोई दोश नहीं यह तो अपने पुर्वजन्म के कर्मों का फल है इसलिए विधाता को क्यों पुकारती हो तो फिर किसे पुकारू आपके मित्र श्री कृष्ण को उनको भी पुकारने से क्या लाब देखो वा सुन्धरे एक बार समझ लो किस अंसार में हर प्राणी को अपने पूर्वजन्म के कर्मों का फल आप तो परम ज्यानी है परंतो आपको एक ऐसी स्त्री के रदे की वेदना का ज्यान नहीं हो सकता जिसके आंखों के सामने उसके बच्चे भूके पेट सिसक सिसक कर सो गए हो जिसका पती अपने बीवी बच्चों के लिए कुछ धन कमाने गया था परंतु एक निर्दई राजा के हाथों गाउ लेकर आ गया है ऐसी मा और ऐसी पत्नी के अरदे की पीड़ा का ज्यान आपके किसी शास्त्र में नहीं लिखा होगा यह समझने के लिए आपको वो शास्त्र छोड़कर जीवन शास्त्र बढ़ना होगा जीवन शास्त्र पढ़िये नाथ और जो मैं कहती हूँ उस पर विश्वास कीजिए मुझसे अब और साहा नहीं जाता नहीं साहा जाता मुझसे नहीं साहा जाता नहीं वसंधरे नहीं अच्छा पढ़ता हूँ जीवन शास्त्र भी पढ़ता हूँ बताओ तुम्हारा जीवन शास्त्र क्या कहता है देखिए जब आप मेरी खातर एक भोग विला से घिरे हुए राजा के पास जा सकते हैं तो फिर मेरी ही खातर आप अपने श्री कृष्णे के पास क्यों नहीं जा सकते हैं अपने अपने भागवान के पास भाक्त को जाने में क्या अचन है क्या हिच के चाहट है क्या शर्म है मुझे भागवान से मांगने में कोई शर्म नहीं कोई लाज नहीं भागवान के पास जाने में कोई हिच के चाहट नहीं हिच के चाहट है अपने मित्र के सामने हाथ पैलाने में उससे एक पुरुष की मर्दानगी को चूट लगती है इसलिए मैं एक मित्र के दुआर पर जाने से हिच के चाह रहा हूं परम तो क्यों नात आप उनके पास जाने से क्यों हिच के चाह रहे हैं जिनका नाम लेकर सारा संसार जीता है वो तो दीनों की सुद लेने वाले हैं इसलिए दीन दयाल कहलाते हैं देखिए आप इस तीसरे पर में भी इन दयाहीन संसारियों के द्वार पर भिक्षा मांगने जाते हैं पर उस दीन दयाल के द्वार पर क्यों नहीं जातें वो तो मांगे बिला है सब कुछ देने वाले हैं वो तो तीनों लोकों में सबसे बड़े दानी हैं तुम ती कहती हो बसंधरे, मेरे श्री कृष्ण तो ऐसे ही है, परन्तु वो उनका भागवान रूप है, लेकिन जैसा मैंने कहा, मेरा उनका एक तूसरा रिष्टा भी है, मित्रता का, मित्रता के कुछ आदर्श होते हैं, जहां मित्रता का भाव होता है, वहां दोनों में बराबरी का, बराबरी का भाव होना चाहिए, भले ही एक धनी हो और एक गरीब हो, फिर भी वो एक दूसरे के साथ बराबरी का भेवहार करते हों, देखो वह सुन्धरे, मैं भगवान की दया सहन कर सकता हूं, और तो एक मित्र की दया सहन नहीं कर सकता, इसलिए बड़ों का कहना है, किसी मित्र के घर पर खाने को तभी जाना चाहिए, जब आप भी उसको अपने घर बोला कर उसे खाना खिला सकते हों, इसका उतर तो उन्होंने बच्पर में ही दे दिया था, आप ही ने बताया था, कि जब आपने उनसे अपनी निर्धंदा की बात कही थी, तो उन्होंने तो उन्होंने वचन दिया था केवल वे ही मित्रता निभाएंगे आप पर मित्रता का बोज कभी नहीं डालेंगे कहा था ना हाँ कहा था मेरा हाथ पकड़ कर कहा था तो फिर वह अपने वचन के पक्क्य है फिर क्यों आप उन प्रिलों की नात के वचनों पर विश् 그래서 वह अवश्य अपनी मित्रता निभाएंगे मुझे विश्वास है कि आपके पहंचते ही वह ओिझान याँ मित्र की भांती आपका स्वागत करेंगे एक बार एक बार आप वहां पहुंचिये तो सहीं वहां पहुंचना ही तो मुश्किल है देवी तू क्या समझती है कि वह मेरी प्रतीक्षा में पहले से ही अपने लंबे हाथ करके बैठे होंगे नहीं वह सुन्धरे वो राज राजेश्वर हैं वहां अनेक राजा लोकपाल देवता गंधर्व किन्नर द्वार के बाहर इस प्रतीक्षा में खड़े रहते हैं कि कब उनकी क्रपाद्रिस्टी उन पर पड़े कि द्वार पाल उन्हें अंधर आने की आख्या दे वहां तक मेरे जैसा कि भटे हाल कि दीन व्यक्ति कैसे पाहुंच सकता है सब लोग भले ही वहां प्रतीक्षा में खड़े रहे हैं परंतो आपको तो पता ही है वह अंतर यामी है अब आपके पहुचने पर वह स्वयम ही जान जाएंगे और सबसे पहले आपसे ही भेंट करेंगे कोई द्वार पाल आपको नहीं रोकेगा अच्छा मान लिया कि द्वार पाल मुझे अंदर दे जाएंगे परंत यह सोचो वह सुंधरा कि उस समय उनके दरबार में तेश तेश की राजिय रजवाड़ी किन्र गंधर्व जैने कौन-कौन खड़े होंगे वहां नंगे पाउं और भटे कपड़ों के साथ जब मैं जाओंगा तो क्या कहकर मेरा पर्चे कराएंगे कि यह मेरा मित्र है और यदि मैं स्वयम मित्र कहके उनसे गले लग जाओंगा तो सब के सामने उन्हें कितना संकुर्चित होना पड़ेगा कि मेरे कारण उन्हें सब के सामने आखें नीची करनी पड़े ऐसा में करने नहीं करूंगा कि इससे तो यहीं अच्छा है कि अब तक जिस्ते सुख दुख के दिन कि किसी नहीं किसी प्रकार काट लिए अब जीवन के अंतिम पहर में एक मित्र का एसान लेकर कनौडा क्यों बनाती हो मुझे जो तीनों लोकों के ठाकुर है जिरे दीन ही नहीं प्यारे हैं ऐसे मित्र के सामने एक बार क्या हजार बार भी कनौडा बनना पड़े तलाज नहीं करनी चाहिए स्वामी पसुंधरे पसुंधरे अब और हट ना करो यह समझ लो कि जब कोई मनुष्य किसी के सामने हाथ पहला कर कहता है कि कुछ दो तो उसके मान बढ़ाई प्रेम गर्वापन इसने इन पांचों का ततकाल नाश हो जाता है इसलिए कहा है विपत्ती पड़े पे द्वार मित्र के न जाएए विपत्ती पड़े पे द्वार मित्र के न जाएए विपत्ती पड़े पे द्वार मित्र के न जाएए विपत्ती परे पे द्वार मित्र के न जाएए एक्षाद मेनश थे दूढे जाएए उढे जाएए आएए ही प्यधक टेंगte है उनको लूजो 3 सुप झानर स về कर दो एंग ही ओूज झानर क्या कर रही हो हाथ मत लगा है बहुत दुखता है थोड़ा दुखेगा पर गाव पर तेल लगा देती हूं कल तक आराम हो जाएगा तेल तेल कहां से लेकर आई हो दीपक में थोड़ा सा है यह तेल मत लगाओ क्यों तेल लगाने से घाव भर जाएगा गाव तो भर जाएगा पर तो दीपक में इतना हसा ही तो तेल बच गया है जिदी कल विक्षा ना मिली तो घर में दीपक भी नहीं जलेगा इसलिए कल के लिए इस तेल को दीपक में ही रहने दो मेरा गाव इतना गहरा नहीं है सुए भी ठीक हो जाएगा जाओ तुम सोजाओ तुम सोजाओ एसे हठी ब्रामन की आप भी कुछ सहायता नहीं कर सकते कैसे भागवान हो यह मुझ से सेवा नहीं कराते ना सही आप ही इनके गाल भर दो आपके भाक्त भी है और मित्र भी स्रीक्रिष्टन इसे शमा करते ना परूप पगले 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 आप किसकी बात मानेंगे प्रभू दोनों की अर्थात मैं संजी नहीं एक की सेवा कर दूंगा दूसरे को शमा कर दूंगा दूंगा पगले झाल झाल मैंने तुए मना किया था ना तेल मत लगा पर क्यों लगा रही हो ये नींद में किसे बाते का रहे हो तुमें से तो कह रहा हूँ तेल मत लगा हूँ परन तु मैं कब तेल लगा रही हूँ तेल लगा रही हूँ तो फर क्या लगा रही हूँ मैं तो सो रही हूँ हूँ परन था इस वहूँ हूँ मैं हूँ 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 यह देखो तेल की चिकनाहट क्या कह रही हैं आप चिकनाहट कहां से आ गई अजय यह देखो अरे यह तो यह तो क्या यह तो माखल है यह कैसा चमतकार यह चमतकार नहीं दिवे घटना है दिवे घटना कैसी यह देखिये माखन की कटूरी यह अपने आप तो यहां नहीं आ सकती इसे कोई लाया होगा कौन लाया होगा अभी तक नहीं समझे नाथ मैंने जो ताना दिया था आपके मित्र श्री कृष्न को कि वो स्वयम आकर आके सेवा क्यों नहीं करते वो इसके उत्तर में वो सचमची माखन की कटूरी लेकर स्वयम चले आए उसे भूल हो गए मुझे एक्षमा कर दीजे नाथ उसे पाप हो गया मैं पापी तुम नहीं वसंदरे पापी तुम मैं हूँ जिसने अपने हट के कारण अपने स्वामी को अपनी प्रभू को यहां ने बर्भी वस कर दिया इतनों कश्तियों उन्हें मैं पापी हूँ मुझे शवा कर दो प्रभू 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 मुझे शवा कर दो मुझे शवा कर दो मुझे शवा कर दो क्या लगता है तुम्हें इसमें मुझे प्रभू का एक संदेश लगता हूँ कैसा संदेश यही कि जैसे वो कह रही हूँ कि यदि तुम मेरे पास ना आने का हट करते रहोगे तो मुझे स्वयम तुम्हारे पास आना पड़ेगा प्रभू तुम्हें आने की अवर्शक्ता नहीं नहीं प्रभू मैं स्वयम आऊँगा प्रभू मेरे हट को शबा कर दो प्रभू मेरे हट को शबा कर दो प्रभू मैं स्वयम आपके चल्ड़ों प्रभू की स्वयम आपके चल्ड़ों मेरा होगा प्रभू के बधाई हो ऊगा हो आऊ रहा है ही हम्हां चाहते थे ना है लू तक आस स्वात मिंटा के प्रेम की जीत है स्थ реальноग सबस्य शख र में श्यृ रेःशन सबस्य छिख रेःशन सबस्य वो रेःशन सुट रेःशन सबस्य घथषन Shri chớ旨... Shri chớ旨... Shri chớ旨... Shri chớ旨... Shri? मुसुे तरी? ऴुपुत? एक बात का संकोच हो रहा है फिर संकोच अब कैसा संकोच हो रहा है देखो किसी मित्र के घर जाओ तो कहते हैं कि खाली हाथ नहीं जाना चाहिए और कुछ नहीं तो पांच सुपारी ही लेकर जाओ परन्तो हमारे पास तो पांच सुपारी है ही नहीं वह से पूछेंगे के मित्र भावी ने मेरे लिए क्या भीजा है कम से कम चावल के चार ताने तो पकाकर सरूर भेजे होंगे तो क्या उतर दूंगा तनिक ठहरिये स्वामी मैं भी पांच वाली पंडिता इंसे कुछ मांग कर लाती हूँ स्रीक्रित अरे बसंदरा आओ बहन आओ क्या बात है सुशिला बहन थोड़ी से तंदूल मांगने आई हूँ हो सके तो दो मुठी तंदूल उधार दे दो यह द्वारी का धीश से मिलने जा रहे है राजा के पास खाली हा तो नहीं जा सकते ना इसे लिए आना पड़ा बहुत अच्छा किया जो यहां आ गई राजा के पास जा रहे हैं तो दो मुठी क्यों सारे लिजाओ नहीं, नहीं, बहन, इतने के आवशकता नहीं, ब्रामन की भेंटों केवल पतीक सुरूप होती है, थोड़े से चावलों को भी रभू बहुत मान लेंगे, अच्छा, ये लो. अच्छा लेंगे ये लीजी, सुशिला से थोड़े से तंदू ले आई हूँ, मेरी उसे रभू को यही भेंट कर देना वह अंतर्यामी है, मेरी भावना से ही प्रसन्न हो जाएंगे मेरे पास इतना ही है प्रभू, इतना भी बहुत है मित्र अरे वा प्रभू, आपके भावने तो आपके मसे करा दिये, अकेले मत खा जाना सोच रहा हूं कि यह लड़कडाता हुआ ब्राह्मन तो आरिका तक पहुंचेगा कैसे क्या बात है प्रभू, कोई नहीं लीना करने का विचार है मित्रों में तो चुगल बाजी होती ही रहती है क्या बात है सूल किष्ने सूल किष्ने मुझा प्रभू, मैं एक लंबी यात्रह पर जा रहा हूım द्वारिका कब पहुचूंगा, वहां से कब लोट कर आउंगा, कुछ पता नहीं। सुख, अपने पीछे, मैं अपनी पत्नी और वच्चों को आपके संरक्षर में छोड़ कर जा रहा हूं। इनकी हर प्रकास से रक्षा करना प्रभूल। और ये आशिरवाहत दो, कि जब मैं रोट कर आउं, तो इनको और अपने समस्त नगरवासियों को साकुशल देखूं। स्रीक्रिष्ण, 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 स्रीक्रिष्ण इनके पग पग पर रक्षा करना, इनके पास यात्रा के लिए कोई साधन नहीं है, पाउं में चपल नहीं, सिर पे पगड़ी नहीं, अपने क्रिपा की च्छाओं इन पर बनाए रखना, ऐसा आशिरवादो प्रभू, कि रास्ते में जो भी कंकर और कांटे हो, वो इनके चानों से दूर रहें, और इनके यात्रा सफलो, स्वी ख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्रीख्री माँ भागवती की क्रिपा से मैं शीग रही आपका हस्ता हुआ मुख फिर से देखूं मसुंधरे अपना ध्यान रखना बच्चु से कहना मैं शीग रही लोटकर आऊंगा आप भी अपना ध्यान रखना और हां किसे अंजाने व्यत्ति की बातों में ना आजाना सुना है रास्ते में निर्जन स्थान पढ़ते हैं जहां चौर यात्रियों का सामान लोटने के लिए घुमते रहते हैं माघ्यावान, मेरे पास से चोर क्या चुराएगा? मेरे पास है ही क्या चुराने के लिए एक भगवान की घड्री केषिवा भक्ति ही मेरा सामान है भक्ति ही मेरी संपत्य है यह दि कोई मेरी भक्ति को चुरा कर ले जाएगा तो अच्छा है वो भी भक्त बन जाएगा अच्छा अपना ध्यान रखना, अब तुम जाओ, बच्चों के जागने का समय हो गया है, अगर वो पूछें, तो उनसे कहना, कि मैं द्वारिका से उनके लिए अच्छी अच्छी मिठाई लेकर आऊंगा, कल्यान हो, कल्यान हो, कल्यान हो, शीगर लोटना, मैं रास्ता निहारते रहूंगी, हाँ, अच्छा, शीप, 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 शीप झाल झाल Shri Krishna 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 चला सुदामा कृष्ण से मिलन नारी का धाम जहां सुदामा के बसे बाल सखा घन शाम बाल सखा घन शाम द्वारी कापुरी की ओर रथम चरन जरते ही खोला हल मच गया रे चारो दिशाओं में दिन लोग सहम गए अचर जिसने देख रहे तो तू हलगाप्त हुआ सारे देवताओं में स्रिष्टि के रचैता प्रह्मा जी को चिंता हुई ऐसी क्यारी स्रिष्टि हरी देना डाले दान में क्रिष्टि ने सुदामा को स्वर्गगान दे दिया तो देवता रहेंगे जाके खौन से छान में डर गए कुबेर पंच मेरु डगमा गाने लगे चिंद्र कान चित लगे जृत्य और गान में मित्र से निलेगा मित्र धर्ट से निलेंगे प्रभु जाने क्यार लुटा दे मित्र के सम्मान में किष्णा